हिंदी भाषा में एक बड़ी जबरदस्त कहावत है कि मन के हारे हार है और मन के जीते जीत। यानी अगर मन में यह बात ठान ली कि इस चीज को मैं कर सकता हूं, मन में अगर इस बात को बैठा लिया कि मेरे अंदर इतना पोटेंशियल है कि मैं मेरे सपनों की उड़ान को पूरी कर सकता हूं, तो उसके बाद दुनिया की कोई ताकत आपको अपना पीछे खींच सकती है और ना ही रोक सकती है। सौ आवाजें तुम्हारे आसपास होंगी जो ये कहेंगी कि तुमसे ना हो पाएगा, और उन सौ आवाजों को एक बार में खामोश करना वो कैसे सीखना है तुम्हें? अपने एफर्ट से, अपनी मेहनत से, और इसी मेहनत को बरकरार रखने के लिए, इसी मेहनत को निखारने के लिए और तुमको तैयार करने के लिए तुम्हारे सपनों की उड़ानों को पूरी करने में हम मदद करने वाले हैं आपकी। कैसे? आपके प्यारे प्यारे सुपर वाले फैकल्टीज हमेशा जो आपके साथ रहते हैं, आपके दोस्त बन के, आपके मेंटोर बन के, आपके गाइड बन करके, ठीक है। और इस बार एक नए अंदाज में, एक नई पहल के साथ हमारे नए नवेले चैनल, नए नवेले फिजिक्स वाला प्लेटफॉर्म के ऊपर जो नया नया चैनल है हमारा उड़ान चैनल, उसके ऊपर, ठीक है। तो बच्चों बहुत ही प्यारे, बहुत ही अमेजिंग और बहुत ही जबरदस्त वाली सीख आपको यहाँ पे मिलेगी। मैं कौन हूं? मेरा नाम बहुत सिंपल है, मेरा नाम कुणाल है और मैं हूं आपका सोशल science का मेंटोर कह लीजिए, एजुकेटर कह लीजिए, आपका दोस्त कह लीजिए, या वो कथावाचक कह लीजिए जो आपको मजेदार कहानियां किससे समझाएगा और उन किस्सों से बहुत सारी चीजें सिखाएगा। तो चलिए देर किस बात की है, शुरुआत करते हैं आज हमारे पहले पहले चैप्टर Political Science के। बहुत ही छोटा सा, बहुत ही प्यारा चैप्टर है जिसका नाम है power sharing. तो इस power sharing के अंदर बहुत सारी बातें करेंगे, बहुत सारी चीजें सीखेंगे, कुछ सवाल करेंगे, कुछ जवाब करेंगे और कुछ नई बातों का आगाज करेंगे। तो जल्दी से आ जाओ, let's start the chapter power sharing. तो बच्चों क्या हाल चाल, कैसे हो तुम सब? उम्मीद है बढ़िया हो, मस्त हो, जबरदस्त हो और कुछ बढ़िया कर रहे हो जीवन के अंदर। तो स्वागत है आप सबका आपके प्यारे एकदम जबरदस्त वाले प्लेटफॉर्म फिजिक्स वाला के ऊपर और आपके अपने प्यारे चैनल यानी उड़ान के ऊपर। मैं हूं आपका अपना दोस्त, आपका गोस्ट, आपका मेंटोर और आपका गाइड कुणाल दिस साइड. क्या हाल चाल, सब बढ़िया चल रहा है जीवन में? अच्छा चल रहा है, मस्त चल रहा है, चुस्त चल रहा है, दुरुस्त चल रहा है। चलिए तो बच्चों एक बड़ा प्यारा सा प्यारा सा बढ़िया सा चैप्टर है यानी power sharing, जिसके बारे में आपसे बात मैं कर रहा था। Political Science का एक बेसिक चैप्टर, बहुत आसान सा चैप्टर, लेकिन बड़ा ही जरूरी, बड़ा ही इंपॉर्टेंट चैप्टर, ठीक है। अच्छा, अब आपके मन में अगर यह आ रहा है कि सर कितना देर तक हम लोग पढ़ने वाले हैं, तो देखो मुझे पता है कि बच्चे अभी जब वन शॉट लेक्चर्स देखते हैं तो बच्चों के दिमाग में चलता है कि सर जल्दी से फटाफट से ना सारी चीज अगर सीख लें तो मजा ही आ जाएगा, है ना? है कि नहीं भाई? बात तो सही है, है कि नहीं भाई? चलिए, तो आज भी अपना यही एजेंडा रहने वाला है कि कम समय के अंदर क्रिस्प तरीके से, बेसिक तरीके से, आसान तरीके से जितनी ज्यादा चीजें सीख पाएंगे, जितनी ज्यादा चीजों को समझ पाएंगे, वो हम लोग समझने का ट्राई करेंगे, ठीक है बच्चों। चले तो स्टार्ट करने से पहले आपसे छोटी सी प्यारी सी गुजारिश है कि नंबर वन आपने क्या करना है, पहले आपको अपने साथ ले आना है एक पेन और कॉपी। वो इसलिए ताकि जो मैं बातें बताने जा रहा हूं आपको उनको अच्छे से क्या करो, नोट डाउन कर लो। साथ ही साथ देखो क्लास के नोट्स तो तुम आराम से ले ही सकते हो। कैसे लोगे पता है ना तुमको, पता है ना कि पता है भाई क्या करना है, pw का ऐप डाउनलोड करना है, वहां पे जाना है, या अगर आप लैपटॉप यूज कर रहे हो pw डॉट लाइव पे जाइए, अपना नंबर से रजिस्टर कर लीजिए। वहां पे बैचेस के अंदर आपको फ्री में बैच दिख जाएगा उड़ान वाईटी, ठीक है, वन शॉट करके। उस बैच में बिल्कुल मुफ्त में, यानी बिना एक रुपए दिए खर्च किए जो है एनरोल कर लीजिए और आपके जितने भी नोट्स वगैरह हैं वो सारे के सारे आपको वहीं पे मिल जाते हैं, ठीक है। तो वो तो नोट्स आपको वहां मिल ही जाएंगे, साथ ही साथ एक पेन और कॉपी हमेशा रखा करो जिससे आप अपने नोट्स भी खुद कुछ फ्रेम कर सको, ठीक है। चलिए, तो ये तो बात हो गई। अच्छा, दूसरी बात क्या है कि बेटा जब हाथ चलते हैं तो बच्चे दिमाग भी चलता है, और दिमाग चलने के साथ साथ आपको भूख लगती है, तो उस भूख के प्रॉब्लम को मैनेज करने के लिए साथ में कुछ खाने के लिए छोटा मोटा रख लो, जो भी तुम्हें पसंद हो, ठीक है। जो मैं जो भी तुम्हें पसंद से मतलब ये नहीं है कि आलू पराठे कढ़ाई पनीर ले आए, है ना, मम्मी कह रही है अरे मम्मी कढ़ाई पनीर लाओ, सर ने कहा खाएंगे, नहीं भाई उससे आएगी नींद, तो हैवी मत खाओ, कुछ लाइट खा लो, मंचिंग कर लो कुछ बेसिक बेसिक सी, ठीक है, जिससे तुम्हारा दिमाग चलता रहे। बिकॉज भूख लगेगी तो पढ़ने मन नहीं लगेगा, तो इससे तुम्हें भूख भी नहीं लगेगी, पानी पीते रहना, उससे क्या होगा एकदम बढ़िया एकदम एक्टिव एक्टिव सा फील करोगे, रिफ्रेश फील करोगे, और साथ ही साथ कॉपी पे पेन चलाते रहना, जिससे क्या होगा कि तुम्हारे ज्ञान में वृद्धि होगी, तुम्हारा ज्ञान बढ़ेगा, साथ ही साथ भी मजा भी आएगा। चलिए स्टार्ट किया जाए हमारा फटाफट से चैप्टर, यानी पावर को शेयर करना, यानी power sharing. देखो बहुत सिंपल है यार, अगर तुम देखो तो ये जो power sharing है ना, ये तुम्हारे आसपास तुम्हारी रोज की जिंदगी में कहीं ना कहीं तो होता है। अब फॉर एग्जाम्पल मैं एक ऐसे इंसान की बात कर रहा हूं यहाँ पे जो बेचारा क्लास का बहुत हेल्पलेस, बहुत बेचारा इंसान है, यानी तुम्हारे क्लास का मॉनिटर। अब मुझे कमेंट सेक्शन में जरूर बताना कि कौन कौन सा बच्चा मॉनिटर है अपने क्लास का। मॉनिटर वो प्राणी है जिसको बाकी क्लास के बच्चे ऐसी शक की निगाह से देखते, क्योंकि ये वो इंसान है जो बात बात पे बात बात पे टीचर को जाके क्या बताता है, तुम्हारा नाम, ma'am Sohan was talking in the class, ma'am Kriti जो थी ना बात कर रही थी, मैम रोहन ने उसको मारा। तो छोटी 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 कंप्लेन जो है ये क्या करता है भाई, जाके सीधा टीचर को करता है, है ना। या फिर बोर्ड पे नाम लिख देता है भाई, या फिर अपनी कॉपी में नाम लिख देता है। ये हाइपर एक्टिव प्राणी है और नाम लिखने के बाद इसके अंदर एक नेक्स्ट लेवल का कीड़ा होता है कि कब मैम आए और कब मैं उनको इनाम दिखाऊं। और अगर मैडम आकर के पनिशमेंट दे दें या सर पनिशमेंट दे दें तो जो अंदर का सेटिस्फैक्शन आता है ना भाई, वो नेक्स्ट लेवल का आता है। बट क्या तुमने कभी दिमाग लगाया, क्या तुमने कभी सोचा कि ये सारा नाम लिखने का जो अथॉरिटी है, ये जो पावर है, ये इसके पास कहां से आ रहा है? कभी दिमाग लगाया? क्या ऐसा होता है कि नॉर्मली कोई भी बच्चा उठ करके नाम लिखने लगे? नहीं होता ना ऐसा भाई। तो ये पावर, ये अथॉरिटी कहां से आ रहा है? ये अथॉरिटी आ रहा है आपके क्लास टीचर के पास से। आपने देखा होगा कि क्लास के अंदर क्लास टीचर क्या करती है, एक बच्चे को ब्लैक बोर्ड इंचार्ज बना देती है। वो बच्चा क्या है, बढ़िया एकदम ब्लैक बोर्ड पे जाता है, लिखता है, ऐसे कुछ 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 डेट डालेगा, सुंदर सा टाइम डालेगा, सब्जेक्ट डाल देगा मैम के आने से पहले, या फिर वो डस्टर लेकर के ढक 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 ऐसे पूरा रब करेगा और बगल वाली क्लास की दीवार पे जाके ठक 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 सारा चौक का जो डस्ट है सारा बगल वाली क्लास में। ब्लैक बोर्ड इंचार्ज का ये काम बहुत कॉमन है, है ना।
एक होता है कबर्ड इंचार्ज, जो जनरली क्लास की सबसे सिंसियर लड़की को या बच्ची को बनाया जाता है, बिकॉज मैम को पता है लड़के यार ये एकदम ऐसे ही करने वाले हैं, ठीक है। तो जो कबर्ड इंचार्ज होती है, जितनी भी कॉपीज होती हैं, प्रोजेक्ट्स होते हैं, ये सारा कुछ वो एकदम बढ़िया तरीके से मेंटेन करके रखती है, है ना। और फिर आता है ये प्राणी जिसका नाम है मॉनिटर। तो ये जितने भी लोग आपके क्लासरूम में दिखाई देते हैं, चाहे आपका ब्लैक बोर्ड इंचार्ज हो, चाहे आपके क्लास का जो अलमारी है, अलमारी वाला इंचार्ज हो, कबर्ड इंचार्ज हो, या फिर आपके क्लास का मॉनिटर है, इन सबको पावर किससे मिलती है? इन सबको पावर मिलती है आपके क्लास टीचर से, है ना। चलिए तो बच्चे अगर आप देखोगे तो आपका स्कूल एक पूरा सिस्टम है, खतरनाक सिस्टम, ठीक है, जहां पे सबसे टॉप पे कौन बैठा हुआ है? आपके स्कूल के मैनेजर होंगे या आपके स्कूल के चेयरपर्सन होंगे। वो क्या करते हैं, वो किसको पावर देते हैं? वो पावर देते हैं आपके स्कूल के प्रिंसिपल को। प्रिंसिपल क्या करती है, उनका काम है पूरे स्कूल को अच्छे तरीके से मैनेज करके रखना ताकि स्कूल बढ़िया से फंक्शन कर सके। अब प्रिंसिपल देखो सब जगह एक, एक, एक साथ प्रेजेंट नहीं हो सकती, तो प्रिंसिपल के पास नो डाउट बहुत अच्छा पावर है, बट प्रिंसिपल क्या करती है कि अपनी इस पावर को थोड़ा सा डिवाइड करती है, थोड़ा शेयर करती है। और जो आपके स्कूल के जो कोऑर्डिनेटर मैम होते हैं, है ना, कई बार सीनियर की कोऑर्डिनेटर अलग होती हैं, जूनियर विंग की कोऑर्डिनेटर अलग होती हैं, राइट। तो प्रिंसिपल क्या करती है, ये जो कोऑर्डिनेटर सर या कोऑर्डिनेटर मैम होते हैं, इनके साथ अपनी पावर को शेयर करती है और इनको बोलती है कि आपकी जिम्मेदारी है कि आप सीनियर विंग को या जूनियर विंग पे जितनी भी एक्टिविटीज हो रही हैं उनकी देखभाल करोगे, उनको मैनेज करोगे ताकि सारी चीजें स्मूथली चल पाए, है ना। और फिर क्या होता है, ये जो कोऑर्डिनेटर मैम होती है ये क्या करती है, इन पावर्स को किसमें डिस्ट्रीब्यूट करती हैं, आपके क्लास टीचर्स में। आपने देखा होगा कि हर एक क्लास की क्लास टीचर होती है, होती है नहीं होती भाई? दो लोग होते हैं क्लास टीचर, एक आपका सब्जेक्ट टीचर। तो हर एक क्लास की क्लास टीचर होती है जिसका काम क्या होता है, अपने क्लास को मैनेज करना, क्या है, अपने क्लास का अटेंडेंस, अपने क्लास के रिजल्ट्स कंपाइल करना, ठीक है, अपने क्लास के अंदर जो अलग अलग एक्टिविटीज हैं उनको ऑर्गेनाइज करना, ठीक है, ये सारे काम किसके हैं, आपकी क्लास टीचर के। और फिर वो क्लास टीचर अपने क्लास को मैनेज करने के लिए क्या करती है, पावर्स को डिवाइड करती है आपके मॉनिटर्स के साथ, आपके कबर्ड इंचार्ज के साथ, आपके ब्लैक बोर्ड इंचार्ज के साथ, ताकि क्लास को और अच्छे से चलाया जा सके। और फिर आप देखते हो कि जो आपका सिस्टम है, यानी जो आपका स्कूल है, वो कितने बढ़िया तरीके से चलता है। चलता है कि नहीं भाई? चलता है। तो वही वाला सिनेरियो यार, ठीक है। चलिए, तो अगर मान के चलो अगर ऐसा नहीं होता, अगर ये पावर्स डिवाइडेड नहीं होती और एक ही इंसान सारी पावर लेके बैठ जाता, तब तो तुम्हारी प्रॉब्लम्स कभी सॉल्व ही नहीं होती। मान लो कि तुम्हारे क्लास के अंदर बहुत गंदा पड़ा है, कूड़ा पड़ा है, किसी बच्चे ने जो है एकदम खतरनाक वाला एकदम उल्टी उल्टी कर दिया, अब पड़ा हुआ है वो। अब भाई प्रिंसिपल जब फ्री होगी तब जाके सिनारियो साफ होगा। अगर क्लास इंचार्ज होगा, क्लास टीचर होगी, तो वो इस काम को बहुत जल्दी मतलब करवा सकती है, आया आंटी को बोल करके या किसी इंसान को बोल करके जो साफ सफाई मैनेज करते हैं कि भैया जल्दी से साफ कर दो। ये देखो बहुत नॉर्मल चीजें हैं स्कूल की, है कि नहीं।
तो अगर सोचो कि ये पावर उनके पास नहीं होती, अथॉरिटी उनके पास नहीं होती और हर काम के लिए आपको प्रिंसिपल के पास जाना पड़ता तो कितना मुश्किल हो जाता। और कभी-कभी ऐसा भी होता कि प्रिंसिपल किसी काम को करने से मना कर देता, तब आप क्या करते? आपके पास तो कोई ऑप्शन ही नहीं बचा, है कि नहीं बच्चों? चलिए, तो यहाँ पे आप क्या देख रहे हो कि जब आप कभी भी पावर को शेयर करते हो तो हमेशा सोल्यूशन ज्यादा बेटर होता है। हमेशा आप देखोगे बच्चे कि आपको ज्यादा बेहतर रिजल्ट्स दिखाई देते हैं, है ना। चलिए, और ऐसे ही अगर हम बात करें तो जो हमारा देश है, हमारा कंट्री है, चाहे वो वर्ल्ड का कोई भी कंट्री हो, तो जिस कंट्री में राजनीतिक पावर यानी पॉलिटिकल पावर को शेयर किया जाता है, बांटा जाता है, आप देखोगे कि वो कंट्री बड़े अच्छे से चलता है, बहुत बढ़िया तरीके से चलता है, है ना बच्चों। चलिए, तो आज हमारे पास दो कहानी है, कुछ लोग भी हमारे पास, चलिए आइए मिलवाता हूं। तो बच्चे आज के अपने टारगेट्स क्या है, देखिए टारगेट क्या है, हमारे टारगेट्स बहुत बेसिक है, सारी चीजें मैं यहाँ नहीं लिख सकता तो मैंने कुछ कुछ पॉइंटर्स यहाँ पे लिख दिए हैं। जैसे हम बात करेंगे Belgium और Sri Lanka के Ethnic Composition की। एथनिक मतलब कहने का मतलब है कि अलग-अलग वैरायटी के लोग, किसी की भाषा अलग होगी, किसी का रहने का तरीका अलग होगा, किसी का रिलीजन अलग होगा, तो ये सारा कुछ मिला के आप एक शब्द कहते हो, उसको हम कहते हैं एथनिक। ठीक है, हम बात करेंगे एकोमोडेशन मॉडल की Belgium के अंदर, हम बात करेंगे Sri Lanka के मेजोरिटेरियनिज्म की, और हम बात करेंगे हमारे कुछ सवाल यानी हमारे कुछ क्वेश्चंस की। ठीक है प्यारे बच्चों, चले आगे चलते हैं, मुलाकात करते हैं। तो भैया पावर को क्या करना पड़ेगा, तो जल्दी से फटाफट से शेयर करना पड़ेगा। कैमरामैन जल्दी फोकस करो, क्या करना है, पावर को शेयर करना है। चलिए तो आगे बढ़ते हैं हम लोग पावर को शेयर करते हुए। अच्छा भैया, तो ये देखिए आपकी क्लास का मॉनिटर है, मिल लीजिए आपके क्लास के मॉनिटर से। तो मैंने क्या किया है, मैंने अपनी क्लास यानी हमारी जो वर्चुअल क्लास है जहां पे हमारे सारे बच्चे बैठे हुए हैं, तो भैया इस क्लास का मॉनिटर जो है मैंने बनाया है डगलस भैया को। तो मुलाकात कर लीजिए आपकी क्लास मॉनिटर से। हाँ जी दोस्तों, मैं हूं डगलस, मैं हूं आपका क्लास का मॉनिटर। किसी ने शोर मचाया तो मैम को बोल दूंगा, भैया सर हूं मैं। <laughs> वैसे मेरा क्लास मॉनिटर नहीं है, तो ये आपकी क्लास का मॉनिटर हो सकता है। तो अगर कभी मैम वैम आएंगे, सर वर आएंगे, तो उसमें सर भी ऐड कर लेते हैं। ये बहुत नालायक आदमी है, बता रहा हूं ना, मॉनिटर अलग ही प्राणी है। ठीक है, तो इसको अपन वो कर लेते हैं सर। ठीक है, सॉर्टेड है। चलो, ये मैम, मैम का फेवरेट है ना, क्या करे ये इंसान, क्या करे ये इंसान। तो ये मैम का ज्यादा फेवरेट है, इस वजह से इसको हमने क्या किया, अभी चेंज कर ली। तो अपनी क्लास का मॉनिटर बना देते हैं इसको। ठीक है, तो शोर मचाया तो भाई सर को बोल दूंगा। तो ये हमारा डगलस है, हमारा मॉनिटर है, तो याद रखिएगा बेटा, आपके नाम लिख सकता है। ठीक है, चलिए आगे बात करते हैं। ये हमारे अपने विधायक जी। तो भैया विधायक जी बहुत बढ़िया आदमी है, आपको बहुत सारी राजनीतिक बातें सिखाएंगे। तो मैंने सोचा कि क्यों ना एक ऐसे इंसान को बुलाया जाए जो राजनीति के अंदर काफी एक्सपीरियंस रखता है। एंड इसी वजह से मैंने हमारे अपने विधायक जी को बुलाया है जो आपको बताएगा बहुत सारी कहानियां। तो विधायक जी क्या है आपके पास आज? विधायक जी कह रहे हैं कि आजा ब्रो। विधायक जी क्या कह रहे हैं? विधायक जी कह रहे हैं कि आजा ब्रो, तुझे मस्त कहानी सुनाता हूं। हुई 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 है कि नहीं भाई? चलो तो आप सुनते हैं फटाफट से हमारे विधायक जी की कहानी। चलिए।
तो बच्चे आज हमारे पास दो कहानियां हैं। कहानी नंबर वन जिसका नाम है Belgium की कहानी। किसका नाम है बच्चे? इसका नाम है Belgium की कहानी। अच्छा, Belgium एक ऐसा कंट्री है यूरोप का जिसको जो मतलब जहां पे बहुत सारे युद्ध लड़े गए, बहुत सारे बैटल्स लड़े गए, और कभी-कभी इस वजह से ना इसको एक निकनेम दे दिया गया, जैसे तुम्हारा निकनेम होगा ना छुट्टन, मंटू, बिट्टू, ऐसे करके बहुत सारे निकनेम्स होते हैं ना तुम्हारे। हाँ, तो सबका होता है, सबको घर में मम्मी ऐसे बुलाती है, छुट्टन ए, इधर आ, ए मंटू, ए, ए क्या कर रहा है, इधर आ, ए बिट्टू, आएंगे अभी छत पे आके मार लगाएंगे तुमको, ए नीचे उतरो। तो होता है ना भाई, निकनेम होता है ना। तो वैसे ही अगर आप देखोगे तो Belgium का एक बड़ा प्यारा निकनेम है, इसको कहते हैं कॉकपिट ऑफ यूरोप, ठीक है। मतलब एक ऐसा इलाका जहां पे बहुत सारे बैटल्स हुए, बहुत सारी लड़ाइयां लड़ी गई पास्ट के अंदर। तो अगर आप बात करोगे यार Belgium के साथ ना, Belgium बड़ा मजेदार कंट्री है, बहुत छोटा कंट्री है, ठीक है। हम लोग लिख लेते हैं फटाफट से Belgium के बारे में कुछ कुछ बातें। इससे क्या हो जाएगा, इससे हो जाएगा अपने को याद करना आसान। यार कितना खतरनाक पेन का साइज हो रखा है। चलो, तो अगर हम बात करें बेटा Belgium की, Belgium, ठीक है, हाँ, अगर हम लोग बात करें बच्चे Belgium की, तो Belgium क्या एक बड़ा छोटा देश है, कहां पे? यूरोप के अंदर। हाँ, वसेपुर मत लिखाना भाई तुम, पता चला बच्चे वहां वसेपुर लिख के चले आए। स्मॉल कंट्री इन यूरोप। तो अगर आप देखोगे बेटा यूरोप के अंदर बहुत छोटा सा प्यारा सा मुन्ना सा नन्ना सा देश है, ठीक है। इसके अलावा अगर आप देखोगे तो इसका एरिया जो है भैया आपनो हरियाणा से छोटा है। अगर इसकी बात करें तो इतना छोटा देश है क्या हरियाणा से कंपेयर कर लो तो भैया हरियाणा से छोटा है ये, ठीक है। तो अगर हम बात करें तो अच्छे Belgium small country in Europe, smaller in area than Haryana. खतरनाक भाई, देख रहे हो हरियाणा वालों, आ जाओ भैया अटेंडेंस लगा दो। Smaller in area than Haryana, in area than Haryana. और यही नहीं, अभी और सुनिए बेटा, जो उसकी पॉपुलेशन है वो भी हरियाणा से कम है। अगर Belgium की पॉपुलेशन की बात करेंगे तो बेटा इसकी पॉपुलेशन भी हरियाणा से कम है, ठीक है। मतलब एक करोड़ से थोड़ी ज्यादा है, लेकिन जो लगभग अगर आप देखोगे हरियाणा की जनसंख्या के आधी है, ठीक है। तो अगर हम देखेंगे इसकी पॉपुलेशन लिख लेते हैं। पॉपुलेशन की अगर हम बात करें, पॉपुलेशन यानी जनसंख्या लिटिल ओवर वन करोड़, वन करोड़ और half the population of Haryana, और half the population of Haryana. Done. चले, तो हमने क्या क्या बातें जानी अभी Belgium के बारे में। Belgium के बारे में नंबर वन बात जानी हमने, क्या जानी कि भैया Belgium जो है एक छोटा सा नन्ना सा मुन्ना सा देश है, कहाँ पे है? यूरोप कॉन्टिनेंट के अंदर। अगर एरिया की बात करें तो हमारे हरियाणा से इसका एरिया बहुत कम है, ठीक है। तो अगर हम बात करें बेटा बहुत छोटा है एरिया वाइज हरियाणा से भी। और यही नहीं, मैंने क्या बताया कि पॉपुलेशन को भी अगर कंपेयर करोगे तो एक करोड़ से थोड़ी ज्यादा पॉपुलेशन है, ठीक है, एक करोड़ से थोड़ी ज्यादा पॉपुलेशन है, लेकिन फिर भी ये हरियाणा की पॉपुलेशन का जस्ट आधा है। अब बात करते हैं कौन कौन सी कंट्रीज, कौन कौन से ऐसे देश हैं जो इसके आसपास आसपास घूमते हैं, ठीक है। चलिए, तो ये रहा हमारा Belgium, और इस Belgium का जो कैपिटल यानी राजधानी है वो है ब्रसेल्स। क्या है बेटा? राजधानी है ब्रसेल्स, ठीक है। अब इसके आसपास कौन कौन से देश आपको मिल जाएंगे? एक तो हमारा नीदरलैंड्स है, एक दूसरा हमारा जर्मनी है, इसके बाद हमारा कौन सा है बेटा? फ्रांस है, और हमारा लग्जमबर्ग है, ठीक है। तो बड़े सुंदर सुंदर देश हैं ये भी। लग्जमबर्ग काफी खूबसूरत है, कभी अगर लाइफ में चांस मिले तो लग्जमबर्ग घूम के जरूर आना, ठीक है। तो जर्मनी हो गया, फ्रांस हो गया, नीदरलैंड्स हो गया, लग्जमबर्ग हो गया, तो ये वो कंट्रीज हैं जो हमारे Belgium को घेर के रखे हुए हैं, ठीक है। चलिए, तो क्या हो गई कौन कौन सी कंट्रीज बेटा? नीदरलैंड्स, जर्मनी, ठीक है, उसके बाद लग्जमबर्ग, और लग्जमबर्ग के साथ साथ फ्रांस, ठीक है। चलिए, क्वेश्चन कई बार आता है कि which of the following countries borders Belgium, तो लिख लो फटाफट से कि कई बार ये सवाल आता है कि कौन कौन से ऐसे कंट्रीज हैं जो Belgium को सराउंड करती हैं, Belgium को बॉर्डर करती हैं। तो आपको क्या याद रखना है? नीदरलैंड्स है, जर्मनी है, लग्जमबर्ग है और हमारा फ्रांस है। इजी है, आसान कंट्रीज हैं। चलिए, तो अगर हम बात करें बच्चों Belgium के कम्युनिटीज एंड रीजन्स की, तो एक बार Belgium को समझते हैं कि Belgium में दिक्कत क्या है, Belgium में समस्या क्या है। देखिए, ऐसी कोई खास दिक्कत नहीं है, कोई ऐसा खास प्रॉब्लम नहीं है। हर देश के अंदर, हर समाज के अंदर आपको अलग अलग वैरायटी के लोग मिलेंगे। फैक्ट है कि नहीं यार? अगर हम बात करें भारत की, अगर हम बात करें इंडिया की, तो इंडिया में आप देखो भांति भांति के लोग रहते हैं, है कि नहीं? भांति भांति के लोग, भांति भांति मतलब डिफरेंट टाइप्स ऑफ लोग, है ना। अगर आप देखोगे भारत के अलग अलग स्टेट्स का खाना अलग है, हमारा कल्चर काफी हद तक आप देखोगे डांस लोगों के अलग अलग हैं, अलग अलग डांस होते हैं अलग अलग स्टेट्स के, लोगों की भाषाएं यानी कई कई सारी भाषाएं हैं, कई सारी बोलियां हैं जो भारत में बोली जाती हैं। आप भारत में नॉर्थ ईस्ट में चले जाइए, आपको अलग भाषा बोली मिलेगी। आप भारत के उत्तर में आ जाइए, आपको अलग भाषा बोली मिलेगी। आप भारत में नॉर्थ वेस्ट में चले जाइए, राजस्थान चले जाइए, वहां पे आपको अलग भाषा, अलग बोली, है ना। मतलब नो डाउट हिंदी बोलते हैं वहां पे, हिंदी वगैरह बोलते हैं, लेकिन अपनी जो राजस्थानी भाषा है, कई बार मारवाड़ी भाषा आपको दिख जाएगी। तो इस तरीके से काफी सारा वैरायटी हमको इंडिया में देखने को मिलता है। लेकिन ये कोई बुरी बात नहीं यार, हम इसीलिए तो कहते हैं यार कि भारत के इस बात एक बात स्पेशल है कि India is a land of unity in diversity. Bharat विविधताओं का देश है, लेकिन हम एक चीज को बहुत स्ट्रांगली फॉलो करते हैं, यार अनेकता में एकता, कि हम नो डाउट हमारे अंदर बहुत सारे डिफरेंसेस हैं, हम हो सकता है एक दूसरे से बहुत अलग हो, लेकिन फिर भी जब देश की बात आती है तो हमारे दिल से एक ही आवाज निकलती है, वो है वंदे मातरम, है कि नहीं भाई? चलिए, और इस तरीके से अगर हम बात करें Belgium की, तो Belgium के अंदर कोई खास ऐसा दिक्कत नहीं है, परेशानी नहीं, प्रॉब्लम नहीं है। Belgium के अंदर तीन अलग अलग भाषा बोलने वाली कम्युनिटी रहती है, ठीक है। एक एक कम्युनिटी बोलती है आपकी डच भाषा, दूसरी बोलती है आपकी फ्रेंच भाषा, और तीसरी बोलती है आपकी जर्मन भाषा, ठीक है। चलिए, तो डच भाषा, फ्रेंच भाषा और आपका जर्मन भाषा, ठीक है बच्चों। चलिए, तो तीन तरीके की भाषा हमने यहां नोट कर ली। कौन कौन सी भाषा बच्चे? डच भाषा हो गई, ठीक है, भाषाएं हैं, फ्रेंच भाषा हो गई, और हमारी कौन सी भाषा हो गई बेटा? हमारी जर्मन भाषा हो गई। तो डच, फ्रेंच और जर्मन। हालांकि जर्मन बोलने वालों की जो संख्या है वो बहुत कम है, है ना, और मेजोरिटी अगर आप देखोगे तो हमारे पास डच और फ्रेंच है। कहां पे? Belgium के अंदर। अच्छा, मजे की बात क्या है?
कि अगर आप देश की बात करोगे, जैसे इंडिया की बात करो तो इंडिया के अगर देश की बात करेंगे तो देश में अलग-अलग राज्य आते हैं, लेकिन अगर इंडिया के राजधानी कैपिटल की बात करेंगे तो कैपिटल है भारत का न्यू दिल्ली, है ना। तो न्यू दिल्ली का जो डेमोग्राफी है बिल्कुल अलग सा आपको दिखेगा, लोग थोड़े से आपको मतलब कई सारे स्टेट्स के मिक्स दिखेंगे बिकॉज बहुत सारे लोग काम करने आते हैं। तो कैपिटल का जो आप कह सकते हैं ना कॉम्पोजिशन है वो थोड़ा अलग सा है। तो वैसे अगर हम बात करें हमारे Belgium की, तो Belgium के अंदर देश की बात करें तो देश में मतलब ओवरऑल अगर आप बात करोगे तो डच बोलने वालों की संख्या थोड़ी ज्यादा है, इनका नंबर थोड़ा ज्यादा है, फ्रेंच वालों का नंबर थोड़ा कम है और सबसे कम नंबर जो है हमारे जर्मन का है। बट अगर इनकी राजधानी ब्रसेल्स की बात की जाए, यानी इनकी कैपिटल ब्रसेल्स की बात की जाए, तो कैपिटल के अंदर जो फ्रेंच बोलने वाले लोग हैं इनकी जनसंख्या पॉपुलेशन ज्यादा है और डच बोलने वालों लोगों की जनसंख्या कम है। अब अगर अभी तक आपने कहानी सुनी हो तो ऐसा कोई दिक्कत परेशानी दिक्कत तो है नहीं। भैया तुम्हारा मन है तुम डच बोलो, तुम्हारा मन है तुम फ्रेंच बोलो, तुम्हारा मन है तुम जर्मन बोलो, क्या दिक्कत है, क्या समस्या है? कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन यहाँ पे ना एक छोटा सा प्रॉब्लम है, कहानी में एक ट्विस्ट है। कहानी में ट्विस्ट क्या है यार, उसको जानने के लिए क्या करना पड़ेगा, आगे बढ़ना पड़ेगा। चलो तो देखो हमारे पास आ गए एकदम बढ़िया बढ़िया एकदम मस्त मस्त मेरे दोस्त, है ना। तो हमारे डच भाई लोग हैं, फ्रेंच भाई लोग हैं और हमारे जर्मन भाई लोग हैं। तो सब लोग एकदम उलाला उलाला करते हुए जो है तुमसे बातें करेंगे। चलिए अब अगर आप देखोगे बच्चों कि <clears throat> हमारे जैसे आप मैप पे देख पा रहे हो, ये मैप दिख रहा है आपको बच्चे, लाल लाल कलर का रीजन है कि पीला पीला कलर का रीजन है, ठीक है। चलिए तो अगर आप देखोगे जो लाल लाल कलर का रीजन है, है ना, यहाँ पे मार्क कर देता हूं एक बार, ये जो आपको रीजन दिख रहा है बेटा, ये कौन सा रीजन है, इसको हम कहते हैं वलोनिया रीजन। क्या बोलते हैं इसको हम लोग? वलोनिया रीजन। और यहाँ पे रहने वाले जो मैक्सिमम लोग हैं वो क्या बोल रहे हैं, फ्रेंच भाषा बोल रहे हैं। क्या बोल रहे हैं बेटा ये लोग? फ्रेंच भाषा बोल रहे हैं, ठीक है। और ये जो आपको पीला पीला दिख रहा है ना बेटा, ये है आपका फ्लेमिश का इलाका, फ्लेमिश रीजन, है ना। जैसे भारत में अलग अलग स्टेट्स है ना, अलग अलग इलाके हैं, वैसे ही बेटा यहाँ पे भी अलग अलग इलाके हैं। ये जो लालम लाल लाल है, सारा इलाका लाल है, ये वाला जो इलाका दिख रहा है तुमको बेटा, ये क्या है, वेलोनिया का रीजन है। यहाँ पे मैक्सिमम जनता क्या बोलती है, फ्रेंच भाषा बोलती है। ये फ्लेमिश वाला रीजन है, फ्लेमिश रीजन, और यहाँ पे मैक्सिमम जनता क्या बोलती है, डच भाषा बोलती है, ठीक है। चलिए, और ये जो तुमको दिख रहा है ना, ये छोटा सा नन्ना सा मुन्नू सा, ये वाला इलाका ऐसा है बेटा जहां पे रहने वाले लोग क्या बोलते हैं, जर्मन भाषा बोलते हैं, जर्मन स्पीकिंग लोग बोलते हैं, ठीक है। चलिए, और फिर आपको ये दिखाई दे रहा होगा एक बड़ा प्यारा सा कैपिटल राजधानी ब्रसेल्स। तो ब्रसेल्स के अंदर मैंने आपको क्या बताया था अभी कि फ्रेंच बोलने वाले ज्यादा हैं और डच बोलने वाले कम। तो फिलहाल ये कुछ इस तरीके से Belgium के अलग अलग इलाके हैं और उसमें रहने वाले अलग अलग भाषा बोलने वाले लोग। तो ये कहानी है पूरे Belgium के कॉम्पोजिशन की, ठीक है। चलिए, तो अभी समस्या परेशानी दुख कहां पे है, चलिए एक बार देखते हैं बेटा फटाफट से। तो अगर आप देखोगे तो जो फ्लेमिश इलाका है, यहां पे बोलने वाली जनता क्या है, डच भाषा बोलती है। और इनकी जनसंख्या कितनी है बेटा, 59%, यानी आप कह सकते हो अच्छा खासा दबदबा है भाई कंट्री के अंदर। कि कंट्री के अंदर अगर ओवरऑल देश की बात की जाए तो 59% जनता कहां रहती है, फ्लेमिश इलाके में रहती है और क्या बोलती है, डच बोलती है।
है ना। अब बाकी का जो इलाका है यानी आपके वेलोनिया रीजन की बात करें तो यहाँ पे 40% जनता क्या बोलती है, फ्रेंच भाषा बोलती है। एब्सोल्युटली नॉर्मल है, कोई दिक्कत नहीं है इसमें, ठीक है। और बची हुई आपकी 1% जनता क्या बोलती है, ये बोलती है बेटा आपकी जर्मन भाषा, ठीक है। तो ये तो हमने देख लिया कि इस देश के अंदर किस तरीके के डिविजन्स हैं। तो हमने क्या देखा कि देश में एक रीजन है फ्लेमिश रीजन, जहां पे 59% जनता डच बोलती है। दूसरा रीजन है वेलोनिया रीजन, जहां पे 40% जो लोग हैं वो फ्रेंच स्पीकिंग है, और एक छोटा सा इलाका है जहां पे 1% लोग जो है जर्मन बोलते हैं, ठीक है। तो भाषाओं के बेसिस पे बेसिकली ये लोग डिवाइडेड हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं। अब आ जाते हैं, बात करते हैं ब्रसेल्स की। तो ब्रसेल्स का जो केस है वो काफी कॉम्प्लेक्स है। ब्रसेल्स क्या है बेटा, ब्रसेल्स क्या है बच्चे, राजधानी है, कैपिटल ऑफ Belgium है, है ना। ब्रसेल्स क्या है, ब्रसेल्स क्या है बच्चे, कैपिटल ऑफ Belgium. बहुत बढ़िया। तो ब्रसेल्स है हमारा Belgium की राजधानी। और ब्रसेल्स के अंदर एक खास बात यह है कि यहाँ पे 80% लोग जो है बेटा वो फ्रेंच बोलते हैं और 20% जनता ऐसी है जो आपकी डच बोलती है। तो इससे दो चीज तो बिल्कुल साबित हो गई कि अगर ओवरऑल कंट्री की बात की जाए, ओवरऑल देश की बात की जाए, तो देश में डच बोलने वाले लोगों का ज्यादा दबदबा है भाई। तो डच क्या हो रहे हैं, डच ऐसे कर रहे हैं, डच कह रहे हैं ये डच क्या बोले, डच कह रहे हैं कभी कभी तो लगता है कि अपुनीची भगवान है। कहां भगवान है, आपके कंट्री वाले साइड पे, ठीक है। अभी because Dutch का पॉपुलेशन क्या है, डच का पॉपुलेशन ज्यादा है, 59% है, है ना, और फ्रेंच वालों का कम है। तो कंट्री के अंदर, देश के अंदर डच वाले कह रहे हैं अपना दबदबा है, कभी कभी लगता है अपनी नीचे भगवान है, है ना। अब अगर बात करते हैं ब्रसेल्स में, आ जाओ भैया राजधानी की बात करते हैं। राजधानी में क्या होता है, फ्रेंच मैन कहते हैं कि ओ हे डच गाइस, तुमको क्या लगा कि तुम लोग अगर कंट्री के अंदर ज्यादा है तो राजधानी में हमारा पॉपुलेशन ज्यादा है, इधर हमको लगता है कि कभी कभी अपू नीचे भगवान है, है कि नहीं। तो देखो तो यार दोनों के साथ क्या हो रहा है, दोनों के साथ क्या हो रहा है, दोनों के साथ एक चीज तो कॉमन है कि अगर कंट्री में डच का दबदबा ज्यादा है तो ब्रसेल्स यानी कैपिटल के अंदर फ्रेंच का दबदबा ज्यादा है। और अगर इन दोनों कम्युनिटीज के बीच में मतभेद हो जाए, भेदभाव हो जाए और मान लो लड़ाई हो जाए, मान लो लड़ाई हो जाए, तो बड़ा हालात कैसे होंगे, कुछ ऐसे होंगे, ध्यान से देखना कैसे होंगे कि कंट्री के अंदर डच वाले जो है भाग रहे होंगे फ्रेंच के पीछे, और ब्रसेल्स के अंदर फ्रेंच वाले भाग रहे होंगे डच के पीछे, है कि नहीं भाई। तो दोनों के हालात ऐसे हैं कि अगर देश के अंदर डच वाले फ्रेंच पे हावी होंगे तो बेटा ब्रसेल्स के अंदर फ्रेंच वाले भी सेम ही काम करेंगे, because दोनों की जगह आप देखोगे एक जगह डच भारी है, एक जगह फ्रेंच भारी है, है ना। चलिए, तो अभी क्या होता है यार कि कभी कभी ना <laughs> जब आपके साथ डिस्क्रिमिनेशन किया जाए, जब आपके साथ भेदभाव किया जाए तो आपको बड़ा बुरा लगता है, होता है कि नहीं। इनफैक्ट अगर मान लो कि आपका कोई छोटा भाई बहन है और मम्मी आपके लिए चॉकलेट लेकर के आया एकदम बढ़िया सी, अब उसको 5 चॉकलेट दे दे, आपको एक चॉकलेट दे, तो मम्मी से कहोगे मम्मी बहुत नाइंसाफी है, है ना, ये तो बहुत ही गलत कर रहे हो, मुझे एक चॉकलेट उसको 5 चॉकलेट, ऐसा क्यों, ऐसा क्यों, है कि नहीं। तो कई बार तुम यही सोचोगे ना। तो बच्चे अब देखो क्या हो रहा है।
अभी क्या हो रहा है कि प्रॉब्लम किस बात की है, प्रॉब्लम किस बात की है, ये तो क्वेश्चन यार, प्रॉब्लम किस बात की है। देखो नंबर वन, अगर आप फ्रेंच की बात करोगे, है ना, इसको सही से कर लेते हैं, डन। चलो, तो अगर आप फ्रेंच स्पीकिंग जनता की बात करोगे तो बेटा ये लोग पैसा वाले लोग हैं, पैसा है इनके पास, पावरफुल हैं। जिसके पास पैसा होता है डेफिनेटली सी बात आप देखोगे वो ज्यादा रोब झाड़ता है ना, उसके पास ज्यादा पावर भी रहती है। आज अगर आप देखो हमारे अंबानी जी जो हैं, जितने भी अगर अंबानी जी की बात करिए भाई, एकदम खतरनाक पैसा है यार उनके पास, पावर भी उतनी है, नो डाउट। आप देखो बड़े बड़े सम्मेलन के अंदर आपको दिखाई देंगे, एज अ गेस्ट उनको बुलाया जाता है, रिस्पेक्ट दिया जाता है, समाज के अंदर पावर है उनके पास, एकदम स्पेशल सिक्योरिटी है, ये सारी चीजें आपको दिखती है। तो भैया जिसके जेब में पैसा है पावर आपको उसके पास मिलेगी। और फ्रेंच वालों के साथ भी कुछ ऐसा ही है कि भाई फ्रेंच वाले लोग क्या है, अमीर लोग हैं, दे आर रिच गाइस। तो because they are rich guys, इनके पास क्या है, इनके पास पावर है, ताकत है। तो ये ऐसे पूछ रहे हैं मेरे पास पैसा है, पावर है, डच वालों तुम्हारे पास क्या है रे? कहते हमारे पास कुछ नहीं है, है ना। चलो, और डच वालों के साथ यही दिक्कत है कि बेचारे जो हमारे डच हैं, इनको एजुकेशन, एजुकेशन मतलब शिक्षा का अधिकार और जो नॉर्मल इकोनॉमिक डेवलपमेंट होना चाहिए, इकोनॉमिक डेवलपमेंट मतलब आपके जॉब्स हो गए या कमाने के बेहतर अवसर हो गए, तो ये सारी चीजें जो हैं डच वालों को काफी लेट मिली हैं। फ्रेंच वालों के पास पैसा था, पावर थी, तो इन्होंने क्या किया, ये सारे बेनिफिट्स पहले ही उठा लिए। लेकिन अगर हम बात करें डच वालों की, बिकॉज डच वाले इतने पावरफुल नहीं थे, इतना पैसा नहीं था इनके पास, तो क्या हुआ कि इनको जितने भी बेनिफिट्स मिलने चाहिए, चाहे वो इकोनॉमिक बेनिफिट्स हों या एजुकेशन के बेनिफिट्स हों, ये सारे जो है बहुत देर में मिले। और इसी बात का झगड़ा है। अब डच वालों को लग रहा है कि हमारे देश में हम ही को पराये बना दिया तुमने, हमारे देश के अंदर हम ही को अधिकार सही टाइम पे नहीं दिए जा रहे, ये तो बहुत नाइंसाफी है, है कि नहीं? चलिए, तो ऐसे केस में डच क्या बोलेंगे, डच क्या बोलेंगे फ्रेंच वालों को, ए, गद्दारी करबे है भाई। चलो, तो बहुत सिंपल सी बात है, बिकॉज फ्रेंच के पास पैसा है, तुमको सारे बेनिफिट्स पहले मिल गए। अब डच वाले बेचारे गरीब है, डच के पास इतना पैसा नहीं है, तो उनको सारे benefits, education benefits, economic benefits सब बहुत देर में मिल रहे हैं। तो डच वाले फ्रेंच को क्या बोलेंगे, डच वाले फ्रेंच को कुछ ऐसा ही बोलेंगे, है ना भाई, ये गद्दारी करबे। चलो तो आगे बढ़ते हैं। अब एज अ रिजल्ट क्या होता है, एज अ रिजल्ट क्या होता है कि भैया दोनों के बीच में ना एकदम तू तू मैं मैं बढ़ जाती है, दोनों के बीच में टेंशन जो है वो बढ़ जाती है। कब? आपके जितने भी कम्युनिटीज हैं, कौन कौन सी कम्युनिटीज, हमारे दो थे, डच स्पीकिंग और फ्रेंच स्पीकिंग। देखिए जर्मन वालों का संख्या इतना कम है ना कि जर्मन वाले बेचारे कुछ ज्यादा बोल नहीं रहे, एक परसेंट लोग हैं भाई, एक परसेंट जर्मन स्पीकिंग है मात्र। अब यहाँ चालीस और फिफ्टी नाइन की बात चल रही है, एट्टी और ट्वेंटी की बात चल रही है, उसमें बेचारा एक परसेंट आदमी कहाँ आ रहा है, तो एक परसेंट आदमी चुप है, अभी शांत है। तो अभी क्या हो रहा है कि टेंशन क्या होते हैं डच स्पीकिंग और फ्रेंच स्पीकिंग कम्युनिटीज के बीच में काफी बढ़ जाते हैं नाइनटीन फिफ्टीज और नाइनटीन सिक्सटीज में, है ना। चल, अब सोच के देखो कि अगर इन दोनों में एक वायलेंट स्ट्रगल होता या वायलेंट लड़ाई होती है ना, तो उसका रिजल्ट क्या होता। चलो उसका रिजल्ट तो मुझे बताओगे कमेंट सेक्शन के अंदर कि मान लीजिए कि अगर ये दोनों की लड़ाइयां इतनी बढ़ जाती कि यहाँ पे एक वायलेंट युद्ध शुरू हो जाता डच और फ्रेंच के बीच में, तो उसका नुकसान Belgium को कैसे उठाना पड़ता है एज अ कंट्री, ये मुझे आप बताओगे कमेंट सेक्शन में, ठीक है। चलिए, तो ये है हमारी कहानी नंबर वन। उम्मीद है मजा आया होगा इस कहानी में, है ना, मजा आया है कहानी के अंदर बच्चों। चलिए अब देखो हमारे पास कहानी नंबर टू है। पहले हम दोनों कहानियां सुनेंगे, फिर हम ये देखेंगे कि किस में किसने किस तरीके से डील किया, ठीक है। तो हम लोग क्या करेंगे बच्चे, यहाँ पे पहले कहानी देखेंगे, कहानी के बाद जो है फिर हम लोग आगे बात करेंगे। डन, सॉर्टेड। चलिए, तो ये तो हमारी कहानी नंबर वन हो गई यानी Belgium की। अब आती है हमारे पास कहानी नंबर टू यानी Sri Lanka. तो भैया लंका वही हमारा एक बड़ा प्यारा सा खूब सुंदर सा देश है, no doubt about that. Island country है, आइलैंड नेशन है, है ना। Sri Lanka आज आपने देखा होगा आजकल एशिया विशिया कप भी चल रहा है, है ना। उसके अलावा भी हम लोग मैच खेलने जाते हैं Sri Lanka से कई बार, ठीक है। तो आपने देखा ही होगा बच्चे, Sri Lanka से हमारा बहुत पुराना नाता है, because अगर आपको याद हो तो हमने जब कभी भी रामायणा में हमारे प्रभु श्री राम के बारे में पढ़ा है तो क्या पढ़ा है यार, कि जो लंकापति रावण थे उनको हरा करके माता सीता को वापस लेकर के आए थे अयोध्या, है ना। और इसी खुशी में जो थे घी के दीपक जलाए गए। आज भी हम दीपावली मनाते हैं, सेलिब्रेट करते हैं दशहरा को, जब सच, सच्चाई और अच्छाई की जीत होती है बुराई के ऊपर, है ना। तो ये बहुत सारी चीजें हैं जो हमने हमेशा हमारे कल्चर के अंदर पढ़ी हैं। तो अगर आप देखोगे बच्चों कि लंका से हमारा नाता जो है बहुत ज्यादा पुराना है। चलिए, तो आज इस Sri Lanka की एक और बड़ी प्यारी कहानी सुनते हैं हम लोग, बहुत प्यारी कहानी सुनते हैं। तो आपको बेटा मैप दिखाई दे रहा होगा, Sri Lanka का बड़ा प्यारा सा सुंदर सा मैप है जिसमें एक शेर बना हुआ है, ठीक है। चलिए, तो अगर मैं बात करूं बेटा आपसे कि <clears throat> ठीक है, नंबर वन कि Sri Lanka क्या है बेटा, एक आइलैंड नेशन है और भारत का दक्षिणी नेबर यानी दक्षिणी पड़ोसी है। अगर आप साउथ में जाओगे इंडिया के तो आपको Sri Lanka मिलेगा, हमारा पड़ोसी है, तो हम काफी मदद भी करते हैं, ठीक है। फिर अगर आप देखोगे जो भारत का तमिलनाडु है, तमिलनाडु इंडिया का स्टेट है, साउथ में जाएंगे आपको तमिलनाडु मिलेगा। तो तमिलनाडु से कुछ किलोमीटर्स है ना, तमिलनाडु के जो दक्षिणी तट है, सदर्न कोस्ट है, वहां से कुछ किलोमीटर्स आप आगे जाएंगे तो आपको Sri Lanka मिल जाएगा, ठीक है। चलिए, तो कुछ किलोमीटर स्थित है तमिलनाडु के दक्षिणी तट से दूर, यानी तमिलनाडु जो स्टेट है उसका जो सदर्न साइड है, सदर्न कोस्ट है, वहां से कुछ किलोमीटर की दूरी पे आपको Sri Lanka के दर्शन हो जाएंगे, ठीक है। चलिए आगे बात करते हैं ना। अब यहां की कहानी को समझते हैं कि यहां पे किस प्रकार के लोग रहते हैं और उनमें किस बात को लेकर के यहाँ भेदभाव है। चलिए आइए बात करते हैं फटाफट से, बड़ी प्यारी बड़ी इंटरेस्टिंग कहानी है। नंबर वन, तो यहाँ पे आपको दो बड़ी कम्युनिटीज मिलेंगी। पहली है सिंघाला भाषा बोलने वाली। अरे यार वो गाना याद है तुमको, कौन सा गाना? वो कौन सा गाना भी बड़ा फेमस हुआ था, जिस पे लोग रीलें बना के डांस कर रहे थे, मनी के मागे हिते वाला गाना याद है? हाँ, योहानी ने गाया है, तो अभी बड़ा खतरनाक मतलब बड़ा फेमस हुआ सॉन्ग है। चलिए, अभी देखा होगा तुमने इंस्टाग्राम पे कुछ टाइम पहले बड़ा वायरल हुआ था मनी के मागे हिते करके, तो वो जो गाना है ना वो सिंघालीज भाषा में, ठीक है, कभी उसके लिरिक्स पढ़ना आपको पता चलेगा सिंघालीज भाषा। तो सिंघालीज एक ऐसी भाषा है जो श्रीलंका के अंदर काफी बोली जाती है। और इसके अलावा अगर आप देखोगे तो एक और जो भाषा बोली जाती है वो है तमिल भाषा, ठीक है। तमिल भाषा और सिंघाली भाषा, ये दो बड़ी भाषाएं हैं जो आपके श्रीलंका के अंदर बोली जाती है। और जो लोग हैं बेटा वो इन्हीं भाषाओं के आधार पर डिवाइडेड है। अच्छा, मजे की बात क्या है यहाँ पे कि श्रीलंका के अंदर जो पॉपुलेशन है उसका 74% जो पॉपुलेशन है वो सिंघाला भाषा बोलती है, है ना। यानी एक बहुत बड़ा संख्या है कि आपके टोटल पॉपुलेशन का 74% यहाँ पे सिंघाला भाषा बोलती है। इसके अलावा अगर आप देखोगे तो श्रीलंका के अंदर तमिल्स भी हैं। कौन है भाई? तमिल्स भी हैं। कितने परसेंट तमिल्स हैं? 18% तमिल स्पीकर्स हैं, जिसमें से 13% जो है श्रीलंकन तमिल्स हैं, यानी नेटिव्स ऑफ श्रीलंका, जो हमेशा से श्रीलंका में बॉर्न हुए हैं, है ना, श्रीलंका के ही हैं, तो श्रीलंका के ओरिजिनल निवासी आप कह सकते हो। तो ये 13% है और 5% इंडियन तमिल्स। अब देखिए इंडियन तमिल्स कौन होते हैं? इंडियन तमिल्स कौन होते हैं? Whose forefathers came from India as laborers and settled here. Done, ठीक है। चलिए लेबर्स को थोड़ा और प्यार से लिख लेते हैं, ठीक है। इंडिया एज सॉर्टेड। चलिए, तो क्या था बच्चों, अगर आपने वो वाला चैप्टर पढ़ा हो, कुछ रब कर दिया क्या मैंने, ओ भाई सॉरी, तो अगर आपने वो वाला चैप्टर पढ़ा हो तो अब मेकिंग ऑफ ग्लोबल वर्ल्ड वाला, तो मेकिंग ऑफ ग्लोबल वर्ल्ड में एक बड़ा प्यारा टॉपिक आता है इंडेंचर्ड लेबर का। कि पुराने जमाने में क्या था कि बहुत सारे ऐसे लोग थे जो भारत के तमिलनाडु वाले इलाके से, मतलब कहाँ चले गए, माइग्रेट कर गए श्रीलंका, किस लिए, वहां पे प्लांटेशन से बड़े बड़े खेत थे उनमें काम करने के लिए, ठीक है। अब ये लोग जा करके वहीं सेटल हो गए, तो जो सेटल हो गए तो उनके जो बच्चे क्या है ना, बच्चे उनके बच्चे के बच्चे, वो कहलाते हैं इंडियन तमिल्स, ठीक है। यानी ऐसे तमिल्स जिनके जो पूर्वज हैं, फोर फादर्स हैं, बाप दादा हैं, वो भारत से आए थे श्रीलंका काम करने के लिए और यहीं पे आके सेटल हो गए। तो इनकी जो जनसंख्या है वो कितनी, लगभग 5% है। और जो श्रीलंका के ओरिजिनल रहने वाले लोग हैं, यानी ओरिजिनल तमिल स्पीकर्स हैं, इनकी जनसंख्या 13% है। तो टोटल मिला के अगर आप देखोगे तो तमिल बोलने वालों की जनसंख्या 18% है, ठीक है। तो जो क्लियरली दिखता है वो क्या है बेटा कि सिंघाला स्पीकर्स की पॉपुलेशन बहुत ज्यादा है और तमिल स्पीकर्स की पॉपुलेशन बहुत कम है। चलिए आगे बात करते हैं, ठीक है।
नाउ अब अगर आप देखोगे तो इनमें रिलीजियस डिफरेंसेस भी है, यानी रिलीजन के रिस्पेक्ट में भी काफी डिफरेंसेस हैं। फॉर एग्जाम्पल अगर आप देखेंगे जो सिंघाला स्पीकर्स हैं, यानी सिंघाला बोलने वाले मैक्सिमम लोग हैं वो बौद्ध धर्म को फॉलो करते हैं, बुद्धिज्म फॉलो करते हैं, ठीक है। अब जो तमिल बोलने वाले लोग हैं उसमें से या तो लोग हिंदू हैं या फिर लोग मुस्लिम हैं, ठीक है। तो या तो हिंदुइज्म फॉलो करते हैं या इस्लाम फॉलो करते हैं। अब जो बाकी सात प्रतिशत जनता है आपकी जो कि क्रिश्चियन समाज से है, ठीक है, क्रिश्चियन समाज यानी वो लोग जो जीसस क्राइस्ट को फॉलो करते हैं, ठीक है। तो बच्चे वो सात परसेंट जनता दोनों ही भाषा बोल लेती है, सिंघाला भी बोल लेती है और तमिल भी बोल लेती है, ठीक है। तो इस तरीके से आप देख सकते हो कि हमारा श्रीलंका का सोसाइटी डिवाइडेड है। हमने क्या पढ़ा है यहाँ पे कि श्रीलंका में दो मेजर भाषाएं, एक तो सिंघाली भाषा, दूसरी तमिल भाषा। चौहत्तर परसेंट पॉपुलेशन सिंघाली बोलती है, अठारह परसेंट तमिल बोलती है। इस अठारह परसेंट में भी तेरह परसेंट वो लोग हैं जो ओरिजिनल वह श्रीलंका के हैं, ओरिजिनल तमिलियंस हैं श्रीलंका के, और पांच परसेंट ऐसे हैं जिनको आप इंडियन तमिल्स कहते हो, जिनके पापा वगैरह जो है फोर फादर्स जो थे इंडिया से आए थे श्रीलंका काम करने और यहीं सेटल हो गए, ठीक है। अब अगर हम धर्म की बात करें, रिलीजन की बात करें, तो जो मेजॉरिटी सिंघालाज है वो क्या फॉलो करते हैं, वो बौद्ध धर्म को फॉलो करते हैं, बुद्धिज्म फॉलो करते हैं। जो तमिल बोलने वाले लोग हैं वो या तो हिंदुइज्म फॉलो करते हैं या फिर इस्लाम धर्म फॉलो करते हैं। और बाकी जनसंख्या का जो सात प्रतिशत है वो क्रिश्चियंस हैं। क्रिश्चियंस यानी ईसाई लोग जो कि जीसस क्राइस्ट को वर्शिप करते हैं, तो वो लोग दोनों ही भाषा बोल लेते हैं, सिंघाला भाषा भी और आपकी साथ ही साथ तमिल भाषा भी, ठीक है। तो इस बात को थोड़ा सा ध्यान रखेंगे हम लोग। तो कुल मिलाकर के यही आपका पूरा डिवीजन है। अब देखिए दिक्कत क्या है, ठीक है, अब दिक्कत क्या है, अब देखो दिक्कत बहुत सिंपल है। तो यहां तक तो हमने बात कर ली। अब देखो समस्या ये है कि जो श्रीलंका की मेजॉरिटी है, यानी श्रीलंका के जो सिंघाला स्पीकर्स हैं, वो अपनी मनमानी चलाना चाहते हैं बाकी देश के ऊपर, है ना। इनके दिमाग में बस एक ही खुराफात दौड़ रही, किस तरीके से हम अपना कब्जा जमा लें और सिर्फ और सिर्फ सिंघाला भाषा को प्रमोट करें, अपने रिलीजन को प्रमोट करें और अपने लोगों को ही प्रमोट करें। और कभी भी बच्चे जब इस तरीके की विचारधारा वाले लोग आपके देश में एग्जिस्ट करते हैं तो आप हमेशा देखोगे वो ट्राई करेंगे किसी ना किसी तरीके से इन चीजों को इंप्लीमेंट करने का, राइट बच्चे। और यहाँ पे श्रीलंका के अंदर अगर आप देखोगे तो श्रीलंका के साथ भी कहानी कुछ ऐसे ही है। चलिए, तो यहाँ पे बच्चों अभी हमने क्या देखा कि यहाँ पे हमने ये देखा बेटा कि किस तरीके से जो है, ठीक है, अभी हमने क्या देखा बच्चों यहाँ पे कि किस तरीके से दो कहानियां हैं, एक बेल्जियम की कहानी है, एक लंका की कहानी है, है ना। एक कहानी के अंदर आपने देखा कि डच, फ्रेंच और जर्मन लोग हैं जिनकी बात की जा रही है। एक कहानी के अंदर आपने देखा कि सिंघाला और तमिल से जिनकी बात की जा रही है, ठीक है। चलिए, तो अब दोनों कहानियों का प्रॉब्लम समझ में आया कि वहां पे क्या दिक्कत है, यहाँ पे भी सेम चीज है, ठीक है। तब सवाल उठता है कि सर इसका सोल्यूशन क्या है, इसको सॉल्व कैसे किया जाए, है ना। एक बड़ा बढ़िया क्वेश्चन उठता है कि सर इसको सॉल्व कैसे किया जाए, ठीक है। चलिए, तो इसको सॉल्व करने के लिए शुरुआत करते हैं हम लोग श्रीलंका से, फिर आएंगे बेल्जियम पे, फिर हम लोग आगे बात करेंगे, ठीक है। तो इसको सॉल्व करने की अगर मैं बात करूं आपसे तो <clears throat> नंबर वन, श्रीलंका ने दिमाग लगाया कि क्यों ना अगर हमारी जो मेजॉरिटी कम्युनिटी है यानी सिंघाला स्पीकिंग है, अगर वो बाकी लोगों पे डोमिनेट कर ले यानी अपना कब्जा जमा ले तो कितना ही मजा आ जाएगा। और इसी पर्सपेक्टिव को दिमाग में रखते हुए उन्होंने एक पॉलिसी लॉन्च की जिसको आप कहते हैं मेजॉरिटेरियनिज्म। क्या बोलते हैं बेटा आप उसको? मेजॉरिटेरियनिज्म, ठीक है। चलिए आगे बात करते हैं। नाउ एक बड़ा बेसिक सा बेसिक सा फ्लो, फ्लो चार्ट आप समझ सकते हो उसको, ठीक है। तो एक बेसिक सा ब्लॉक चार्ट है जिसके थ्रू आप हर एक चीज को बड़ी आसानी से रिमेंबर कर पाओगे। चलिए, तो अगर आप देखोगे श्रीलंका आजाद कब हुआ? श्रीलंका आजाद हुआ है 1948 में। ये सारे किसी जमाने में किसी ना किसी यूरोपियन पावर के कॉलोनीज हुआ करते थे। तो श्रीलंका की आजादी मिली 1948 में, एक डेमोक्रेटिक सरकार यहाँ पे बनाई गई, एक डेमोक्रेटिक गवर्नमेंट बनाई गई, ठीक है। अब देखिए दिक्कत क्या है कि जो मेजॉरिटी मिनिस्टर्स हैं इस सरकार में वो सिंघाला स्पीकर्स हैं। अब आप देख रहे हो यहाँ पे क्या हो रहा है कि इनके पास पॉलिटिकल पावर आ रही है, क्या आ जा रही है इनके पास? पॉलिटिकल पावर, ठीक है। तो जो मेजॉरिटी मिनिस्टर्स हैं सरकार के अंदर वो क्या है? सिंघाला बोलने वाले। अब जब इनके पास पॉलिटिकल पावर आ गई तो क्या आपको नहीं लगता है उसका मिसयूज कर सकते हैं, उसका गलत फायदा उठा सकते हैं? उठा सकते हैं ना भाई। और ऐसा ही कुछ किया है इन्होंने by a policy called as majoritarianism, ठीक है। तो इन्होंने एक ऐसी पॉलिसी लाई, इनको एक बात तो समझ में आ गई कि डेमोक्रेटिक गवर्नमेंट बन गई, कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन मेजॉरिटी नेता कौन है? सिंघाला बोलने वाले। तो भैया डेफिनेट सी बात है, सरकार में जिसकी मेजॉरिटी होगी सरकार के मैक्सिमम डिसीजन भी वही लेने वाला है। तो अभी क्या होता है कि सिंघाला कम्युनिटी को हमेशा से था कि हमें तमिल्स के ऊपर अपना कब्जा बनाना है, तमिल्स को डोमिनेट करना है। और इसी बात को सॉल्व करने के लिए वो क्या करते हैं, 1956 यानी 1956 में एक कानून लेकर के आते हैं, एक एक्ट लेकर के आते हैं जो क्या करता है, सिंघाला की सुप्रीमेसी को यहां पे स्टैब्लिश कर देता है, ठीक है, ठीक है। चलिए, तो यहां पे क्या हुआ कि नंबर वन, हम लोग टाइमलाइन देखेंगे इवेंट्स का। श्रीलंका इंडिपेंडेंट हुआ 1948 में, एक डेमोक्रेटिक सरकार बनी जिस सरकार में जो मेजॉरिटी लीडर्स थे वो सिंघाला भाषा बोलने वाले थे। अब सिंघाला का हमेशा से ऑब्जेक्टिव था कि तमिल्स को डोमिनेट करना है, तो इन्होंने इसी चीज को रियलाइज करते हुए जब इनके हाथ में पॉलिटिकल पावर आ गई तो क्या किया, 1956 में एक कानून पास किया, एक एक्ट पास किया जिसने सिंघालास के सुप्रीमेसी को, उनकी कह सकते हैं आप डोमिनेंस को पूरे श्रीलंका के अंदर जो है स्टैब्लिश कर दिया, ठीक है। चलिए, अब इस 1956 के एक्ट से हुआ क्या क्या, क्या क्या बदलाव हुआ श्रीलंका के अंदर। नंबर वन, पहला बदलाव ये आया कि इन्होंने क्या किया, सिंघाला को बना दिया ऑफिशियल लैंग्वेज, ठीक है। सिंघाला बन गई official language, thereby disregarding Tamil.
ठीक है, तो सिंघाला बन गई बेटा official language, thereby disregarding Tamil, Tamil को डिसरिगार्ड करते हुए, ठीक है। चलिए दूसरी बात अगर आप देखोगे बच्चों कि यहाँ पे जो नया संविधान आया, जो नया कॉन्स्टिट्यूशन आया, उसने कहा कि लिख लेना बेटा यहाँ पे, ठीक है, जो नया संविधान आया उसने क्या कहा कि सरकार की जिम्मेदारी है कि बुद्धिज्म यानी बौद्ध धर्म को प्रोटेक्ट करना और साथ ही साथ उसको प्रमोट करना, ठीक है। तो यानी बौद्ध धर्म को प्रोटेक्ट करना है, प्रमोट करना है, या आप कह सकते हो सिंपल भाषा में बुद्धिज्म बन गया आपका ऑफिशियल रिलीजन। क्या बन गया बुद्धिज्म आपका ऑफिशियल रिलीजन, ठीक है, ठीक है बच्चों। चलिए, तो बुद्धिज्म यानी बौद्ध धर्म क्या बन गया, बौद्ध धर्म बन गया आपका एक ऑफिशियल रिलीजन। अब इसके अलावा क्या हुआ कि ये जो आपका 1956 वाला एक्ट था, इसने क्या किया कि जितने भी आपके एप्लीकेंट्स थे जॉब्स के लिए, जॉब्स मतलब आपके जो काम होते हैं ना, गवर्नमेंट जॉब्स होते हैं या फिर जो गवर्नमेंट यूनिवर्सिटीज हैं, कॉलेज है, उसमें एडमिशन के लिए सिर्फ और सिर्फ सिंघाला एप्लीकेंट्स यानी सिंघाला लोगों को यहाँ पे कहा कि भैया आप ही लोग अप्लाई करिए, ठीक है। सिंपल सी बात है, तो तमिल्स को यहाँ कोई चांस नहीं दिया जा रहा है। एक तमिल बंदा भले ही मेहनती हो, तमिल बंदा भले ही हार्ड वर्किंग हो, लेकिन उसको चांस नहीं मिल रहा है कि वो अपने हार्ड वर्क को पूरा कर सके, है ना। तो बिल्कुल भी उसको चांस नहीं मिल रहा है कि भाई वो अपने हार्डवर्क को पूरा कर सके या फिर अपने टैलेंट के बेसिस पे आगे बढ़ सके। बिकॉज जो पॉलिसीज लॉन्च की जा रही हैं, जितनी भी पॉलिसीज आ रही थी, इन्होंने क्या किया, सिर्फ और सिर्फ सिंघालास को ही फेवर किया कि चाहे वो गवर्नमेंट जॉब्स की बात की जाए, चाहे वो गवर्नमेंट कॉलेज में एडमिशन की बात की जाए, सब जगह सिर्फ क्या चल रहा है, सिंघाला ही सिंघाला। यानी अगर आप सिंघाला हो तो आपको जॉब मिल जाएगी, आप सिंघाला हो तो आपको कॉलेज में एडमिशन मिल जाएगा। यानी जितनी भी सरकारी चीजें हैं वो किसको फेवर कर रही हैं, सिर्फ और सिर्फ सिंघालास को। किसको फेवर कर रही हैं बच्चे, सिर्फ और सिर्फ सिंघालास को, ठीक है। अब तुम्हारे साथ अगर ऐसा भेदभाव किया जाए तो क्या होगा बेटा, तुम्हारा दिल क्या होगा बच्चे, तुम्हारा दिल जो है वो टूट जाएगा, है कि नहीं, है ना। छन से जो टूटे कोई सपना, जग सूना सूना लगे, यही वाला गाना याद आ गया क्या कि यार अच्छा सिला दिया तूने श्रीलंका के प्रति मेरे प्यार का, है कि नहीं, और सिंघाला ने ही लूट लिया है हमारा, है ना घर। तो इस तरीके से जो है आपके मन में भी ऐसे ऐसे ख्याल आएंगे कि यार अपने ही देश में हमको कितना पराया कर दिया, अपने देश के अंदर बताओ हमको अधिकार नहीं मिलने, कितनी गलत बात है। सिंघाला जो है अपने लोगों को सारे अधिकार देते जा रहे हैं, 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 और हमारे लिए कुछ बच ही नहीं रहा है। बहुत नाइंसाफी है, बहुत नाइंसाफी, जिंदगी बर्बाद हो गया, बिल्कुल यही वाला फील आ रहा है, है ना। चलो आगे बात करते हैं, चलो लेट्स मूव फर्दर, आगे बात करते हैं बच्चों।
और आगे बढ़ने से पहले जो है आपसे मैं दो बैक टू बैक सवाल करना चाहूंगा, बिकॉज अभी जितना मैंने पढ़ाया है, है ना, एकदम जरूरी है कि आपसे दो बैक टू बैक सवाल किए जाएं। अब बैक टू बैक सवाल कैसे होंगे, देखिए बहुत सिंपल है। आपको मैं कुछ टाइम दूंगा, कुछ 25 से 20 सेकंड का समय दूंगा। उस 25 से 20 सेकंड के अंदर आपको क्या करना है, सिंपल सी बात है, क्वेश्चन का आंसर करना है। आप एबीसी करके आंसर मत करिएगा, आप प्रॉपर वर्ड लिख दीजिएगा। ऑप्शन ए के आगे जो भी आंसर लिखा हुआ है आप वो आंसर करोगे, सो दैट मैं जब कमेंट सेक्शन पढ़ूं तो आपके आंसर्स को पढ़ पाऊं, वो बच्चों को देख पाऊं कि भाई किसने कितना आंसर किया। ठीक है, चलिए तो अभी दो बैक टू बैक क्वेश्चंस हम लोग यहाँ पे करेंगे और इसके लिए मैं आपको दे देता हूं एकदम बढ़िया वाला, सुंदर वाला, प्यारा वाला टाइमर। तो बालक आपका टाइमर जो है यहाँ पे आ गया है। तो सात प्रतिशत क्रिश्चियंस हैं जो श्रीलंका में रहते हैं, वो कौन सी भाषा बोलते हैं? चलिए थर्टी सेकेंड्स का टाइमर मैं आपको यहाँ पे दे रहा हूँ, तीस सेकेंड है आपके पास। फटाफट से इन तीस सेकंड में शुरू हो जाइए भैया, लगाइए सही आंसर। चलिए लगाइए जल्दी आंसर लगाइए भाई। चलिए तो सात प्रतिशत क्रिश्चियंस जो है कौन सी भाषा बोलते हैं, फटाफट से बताओ, फटाफट से बताओ बच्चों। डन कर लिया बेटा, लिख लिया बच्चों? चलिए मैं वेट करूं भाई, तीन सेकंड बचे, उसके बाद अपन दूसरा क्वेश्चन करेंगे। बहुत बढ़िया। तो बच्चों करेक्ट आंसर क्या था बेटा? करेक्ट आंसर हमने क्या देखा कि जो सात प्रतिशत क्रिश्चियन समाज की जनता है वो दोनों ही भाषा बोल लेती है, तमिल भी बोल लेती है, सिंघाला भी बोल लेती है। तो बोथ बी एंड सी जो है यहाँ पे बिल्कुल करेक्ट आंसर है। ठीक है, सॉर्टेड है। चलिए अगले सवाल पे चले, अगला क्वेश्चन करते हैं ना। Which religion was declared as the official religion in Sri Lanka? भैया श्रीलंका में कौन से धर्म को वहां का ऑफिशियल धर्म घोषित कर दिया गया कि अगर आपको फॉलो करना है तो यही करना है बाबू मोशाय, अदरवाइज आप अपने घर को जाएं। चलिए फटाफट से आंसर करते हैं। थर्टी सेकंड्स का टाइम वाला दोबारा मैं दूंगा आपको, तीस सेकंड का समय है and your time starts now. फटाफट से बताओ चलो कि कौन सा ऐसा रिलीजन है जिसको ऑफिशियल रिलीजन कहा गया श्रीलंका का। मैं साइड हो जाता हूँ, बताइए जल्दी से। हाँ जी देख रहा हूँ भाई, मैं देख कर दिख रहा है मेरे को, सब दिख रहा है, सब दिख रहा है यहाँ पे, कौन बच्चा बदमाशी कर रहा है कौन नहीं कर रहा है। चलो कर लिया, बढ़िया, सुपर, डन। नहीं नहीं नौ सेकंड बचे हैं भाई, नौ आठ। चलिए काउंटडाउन शुरू करते हैं, पांच चार तीन दो एक। वाह क्या बात है, बहुत बढ़िया था <laughs> सुपर। चलो तो करेक्ट आंसर क्या है बच्चे? करेक्ट आंसर क्या होना चाहिए? करेक्ट आंसर है कि which religion is declared official religion, that is Buddhism, यानी बौद्ध धर्म को ऑफिशियल रिलीजन यहाँ पे डिक्लेयर कर दिया गया। ठीक है, सॉलिड है। चलिए तो ऑप्शन नंबर डी जो है आपका बिल्कुल करेक्ट जवाब था। चलो अब हम लोग बात करते हैं, आगे बढ़ते हैं थोड़ा सा क्लास में। चलिए ओके, तो बच्चों अभी बहुत देर से मैं आपसे एक बड़ा प्यारा सा जो है आपको एक टर्म बता रहा हूँ, मेजोरिटेरियनिज्म, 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 है ना। बहुत सारे बच्चों को ये सवाल होगा मन के अंदर कि सर इसको लिखते कैसे है ना, सर स्कूल में अगर मैडम पूछेंगी।
कि स्कूल में अगर मैम पूछेंगी बेटा डेफिनेशन लिख के दिखाओ, अभी बच्चे कहेंगे सर डेफिनेशन क्या होगा इसका, तो अगर स्कूल में मैम पूछेंगे बेटा डेफिनेशन लिख के दिखाओ तो बच्चा कैसे लिखोगे? देखो बहुत सिंपल है, बहुत ईजी है, परेशान नहीं होना है, सबसे पहले आपने घबराना नहीं है, ठीक है। चलिए, तो मेजोरिटेरियनिज्म क्या है बच्चे? I believe that majority community should be able to rule the country, लिख लो फटाफट से, should be able to rule the country in whichever way it wants, thereby disregarding, लिख लो फटाफट से, thereby disregarding the needs and wishes of the minority, the needs and wishes of the minority, ठीक है, डन है। चलिए, तो हमने क्या पढ़ा बच्चों अभी? अगर आपसे स्कूल में लिखने को आएगा कि सर मेजोरिटेरियनिज्म का डेफिनेशन लिखे तो कैसे लिखेंगे बेटा आप? एक ऐसा बिलीफ यानी एक विचारधारा है जहां पे मेजोरिटी कम्युनिटी ये मान लेती है कि जैसा चाहे और जिस तरीके से चाहे वो देश को चला सकती है, और इसके लिए उसे जो माइनॉरिटी है, है ना, उसके नीड्स एंड विशेस यानी उसकी जरूरतों का ख्याल रखने का जरूरत बिल्कुल नहीं है। यानी कुल मिलाकर के अपना राज्य चला लेना कि भैया मेजोरिटी में है, हमारे जो मन में आएगा हम वो करेंगे, अगर तुम्हें नहीं पसंद आता तो भैया कोई दिक्कत नहीं है, हमारे जो मन में आएगा हम वही करने वाले हैं बेटा। तो ऐसी विचारधारा कहलाती है आपकी मेजोरिटेरियनिज्म। चलिए आगे बढ़े, चलो तो अभी तक तो हमने ये देखा कि यार कौन कौन से स्टेप्स यहाँ पे लिए गए मेजोरिटेरियनिज्म को स्टैब्लिश करने के लिए। तो अगर आपसे क्वेश्चन आता है, ठीक है, अगर आपसे क्वेश्चन पूछता है कि which steps were taken to establish majoritarianism, ठीक है, अगर आपसे ये सवाल पूछता है कि कौन से स्टेप्स यहाँ पे लिए गए थे मेजोरिटेरियनिज्म को स्टैब्लिश करने के लिए, तो आप ये सारे स्टेप्स को यहाँ पे बच्चे लिख करके आएंगे, ठीक है, सॉल्टेड है। चलिए आगे बात करें, लेट्स मूव ऑन फर्दर, आगे बात करते हैं बच्चों, चलिए आगे बात करते हैं जल्दी से, ठीक है, चलो तो लेट्स मूव फर्दर। अब देखो क्वेश्चन ये है, अब सवाल ये है यहाँ पे कि जो जितनी भी चीजें यहाँ पे की गई उसका तमिल्स के ऊपर क्या इंपैक्ट पड़ा। देखिए एक बड़ा इंपॉर्टेंट पॉइंट है यहाँ पे कि आप, आप देखोगे कि भैया हमारे जो तमिल्स हैं बेचारे वो इतने ज्यादा दुखी हैं, उनको क्या है, उनको क्या नहीं मिल रहा है यार, उनको डेफिनेट सी बात है बच्चे अपने अधिकार नहीं मिल रहे हैं, अपने राइट्स नहीं मिल रहे, उनके साथ भेदभाव किया जा रहा है, तो कुछ ना कुछ प्रभाव तो उनके ऊपर पड़ा होगा, कुछ ना कुछ इंपैक्ट तो उनके ऊपर पड़ा होगा, है ना, है कि नहीं बच्चों? चलिए तो एक बार लिखते हैं यार कि भाई क्या इंपैक्ट था जो हमारे तमिल्स पे पड़ा। आप लोग लिख सकते हो साथ ही साथ चाहो तो कि भाई हमारे तमिल भाई बहनों के ऊपर जो था अभी यहाँ पे क्या इंपैक्ट पड़ा, कैसे उन्होंने जो है उसको फील किया। तो देखो इनके साथ क्या हो रहा है यार, अपने ही देश के अंदर भेदभाव हो रहा है। तो जब आपको अपने ही देश के अंदर पराया बना दिया जाए, आपके साथ भेदभाव किया जाए, तो अंग्रेजी भाषा में एक शब्द यूज करते हैं, इसको हम एलियनेटेड। एलियनेटेड का मतलब होता है बड़ा अलग अलग सा फील करना। आप अपने ही देश के, अपने ही परिवार का जब अपने आप को हिस्सा फील ना करो, इसको हम कहते हैं एलियनेटेड फील करना। ठीक है, लिख लो फटाफट से, इसमें मजा नहीं आएगा। देखो दूसरा कलर लेते हैं यहाँ पे, <laughs> ठीक है, चलो बढ़िया से कलर लेते हैं जो आपको दिखाई भी दे बढ़िया से। चलिए done. Number one, they started feeling alienated. लिख लो भाई फटाफट से। तो जो बच्चे हमारे उड़ान बैच में ऑलरेडी पढ़ते हैं ना, उन सबको पता होगा कि जब मैं क्लासेस करवाता हूँ कभी, तो बहुत सारी चीजें हम लोग अलग-अलग तरीके से पढ़ते हैं। कई बार मैं ये भी कहता हूँ भाई कि जो जो मैं लिखवाता जा रहा हूँ एकदम फटाफट से जो है लिखते जाओ, पेन के साथ पेपर के साथ नोट करते जाओ, ठीक है। और उड़ान बैच का मतलब बच्चे बहुत सिंपल है कि अपन तुम उड़ान चैनल पे हो ना भाई, तो बिल्कुल क्लियर एंड कट। तो जैसा अपन बैचेस में एकदम पढ़ाई करते हैं, उड़ान बैच के अंदर जैसे पढ़ाई करते हैं, हम लोग यहाँ भी वैसे ही पढ़ाई करने वाले हैं, ठीक है। बिकॉज हमारे बहुत सारे ऐसे प्यारे बच्चे हैं जो कई बार मतलब नहीं अफोर्ड कर पाते चीजों को, तो लेकिन देखो सिंपल सी बात है, जैसा हम लोग एकदम मस्त पढ़ते हैं बैच के अंदर वैसे ही बच्चे। अब ऐसा नहीं कि यार यूट्यूब है नहीं नहीं सर उड़ा देंगे, बिल्कुल ऐसा कुछ नहीं, ठीक है। तो इसीलिए मैं तुम लोग के साथ साथ चल रहा हूँ, इसलिए तुमको बोल भी रहा हूँ बार बार कि भैया एक काम करो, पेन एंड कॉपी लेके बैठ जाओ। मैं, मैं पर्सनली देख रहा हूँ, हाँ इधर उधर छोड़ के भागे ना पेन कॉपी, आ रहा हूँ तुम्हारे घर फिर मैं। तो भाई पेन और कॉपी लेके बैठ जाओ और फटाफट से जो जो चीजें लिखवाई जा रही हैं उनको नोट करते जाओ, साथ साथ पढ़ते चलो। इससे चैप्टर रिवाइज करना होगा तो चैप्टर रिवाइज हो जाएगा, और कुछ हो नहीं पढ़ा होगा तो बेटा पढ़ लोगे, ठीक है। समझे कि नहीं समझे? चलो लिखो फटाफट से। चलो, तो दे स्टार्टेड फीलिंग एलियनेटेड, मतलब एलियनेटेड का मतलब होता है कि काफी अलग अलग सा, अलग सा या पराया फील करना, पराया फील करना है ना। चलो ठीक है, दे लिखो। तो इनको क्लियरली इस बात तो समझ में आ गई, इनको लगा कि जितनी भी ऐसी पॉलिटिकल पार्टीज हैं जिसको बुद्धिस्ट सिंगाला लीडर्स लीड कर रहे हैं, वो तमिल्स की नीड्स एंड विशेस को लेकर के बिल्कुल भी कुछ भी नहीं सोच रहे, ठीक है। चलिए, they felt that the political parties, they felt that the political parties led by the Buddhist Sinhala leaders, Sinhala leaders, ठीक है, did not respect Tamil language and culture, Tamil language and culture, कि ये लोग भैया तमिल भाषा को और तमिल कल्चर को जो है बिल्कुल भी रिस्पेक्ट नहीं करते, उसका बिल्कुल भी ध्यान नहीं रखते, राइट। चलिए, और इनको ये भी लगने लगा कि जितनी भी नई पॉलिसीज बनाई जा रही है, जितनी भी नई पॉलिसीज आ रही हैं, वो भी क्या कर रही है, इनको पॉलिटिकल राइट्स नहीं दे रही, पॉलिटिकल अधिकार नहीं दे रही। लिखते चलो भाई, they felt that, they felt that, लिख लो भाई फटाफट से बच्चों, done. They felt that the new policies, ठीक है, they felt that the new policies, नई पॉलिसीज क्या कर रही हैं भाई, number one, denied them equal political rights, denied मतलब ना देना, ठीक है, denied them equal political rights, यानी जो उनके पॉलिटिकल अधिकार होने चाहिए, ठीक है, राजनीतिक अधिकार होने चाहिए, सामाजिक अधिकार होने चाहिए, पहली बात तो वो उनको नहीं मिल रहा है, जो कि बात बिल्कुल सही है, ठीक है। इसके अलावा अगर आप देखोगे बच्चों तो पहली बात तो उनको वो नहीं मिल रहे, फिर साथ ही साथ उनके साथ भेदभाव किया जा रहा है। किसमें भेदभाव किया जा रहा है? अपॉर्चुनिटीज के अंदर, चाहे वो एजुकेशनल अपॉर्चुनिटी हो, किसी अच्छे कॉलेज में एडमिशन की बात आए या किसी सरकारी जॉब की बात आए, किसको फेवर किया जा रहा है? सिर्फ और सिर्फ सिंघालास को। यानी तमिल्स भी लाइक हमारा कोई फीलिंग्स ही नहीं है, हमारी इतनी खतरनाक बेइज्जती की जा रही है। ऑब्वियसली बात है बच्चे, यही हो रहा है, देखो सारी चीजों में सिंघाला सिंघाला सिंघाला, इन्हीं को आगे रखा जा रहा है और तमिल्स को एकदम पीछे कर दे रहे हैं, राइट। चलिए लिख लेते हैं फटाफट से। चलो, तो denied, discriminated against them in jobs and other opportunities. Discriminate का मतलब बच्चे भेदभाव करना, ठीक है। और साथ ही साथ जो इनका इंटरेस्ट है, इनकी जो डिमांड्स है, इनकी जरूरतें हैं, इनको भी इग्नोर किया जा रहा है, इग्नोर्ड देयर इंटरेस्ट।
डन है? चलिए, तो हमने क्या देखा बच्चों अभी यहाँ पे कि तमिल्स के ऊपर क्या-क्या इंपैक्ट पड़ा, क्या-क्या आपको सीखने को मिला। नंबर वन, पहला इंपैक्ट है कि इनको जो है अलग सा लगने लगा, पराया फील होने लगा, यानी ये गलियां, ये चौबारा, यहाँ आना ना दोबारा, है ना, और तुम तो ले गए सारी पॉलिसी कि हमारा यहाँ कोई नहीं। तो वही वाला सिनेरियो इनके साथ कि भैया इनको क्या लग रहा है, इनको ये लग रहा है कि यार अपने ही देश में इनको पराया बना दिया, ठीक है, कि हमें तो अपनों ने लूटा, गैरों में कहाँ दम था, पॉलिसी भी उन्होंने छीनी जिनके पास पावर एकदम धमाधम था, ठीक है। तो बहुत सिंपल सी बात है भैया, सिंघालास के पास पावर ज्यादा है, पॉलिटिक्स में उनका मेजोरिटी ज्यादा है, तो सारी पॉलिसी अपने हिसाब से बना रहे हैं। फिर उसके बाद जो है इनको ये लग रहा है कि भैया जितने भी बुद्धिस्ट सिंघाला लीडर्स हैं, यानी जितने भी राजनीतिक दल हैं जो कि बुद्धिस्ट सिंघाला लीडर्स द्वारा लीड किए जा रहे हैं, वो बिल्कुल भी तमिल लैंग्वेज और कल्चर की रिस्पेक्ट नहीं कर रहे, जो कि बात बिल्कुल सही है, ठीक है। साथ ही साथ इन्हें यह भी लगा कि जो नई नई पॉलिसीज आ रही हैं वो इनको ना तो इक्वल पॉलिटिकल अधिकार दे रही है, ना ही जॉब्स के अंदर उनको इक्वल अधिकार मिल रहा है, ना ही एजुकेशन के अच्छे मौके मिल रहे हैं, और साथ ही साथ इनके जितने भी नीड्स हैं, इनके जितनी भी जरूरतें हैं, उन सबको यहाँ पे इग्नोर किया जा रहा है। अब देखो कभी-कभी कहते हैं ना यार कि आप एक इंसान को कितनी देर तक नेग्लेक्ट करोगे, एक टाइम ऐसा आएगा जब जिसके साथ भेदभाव किया जा रहा है वो आवाज उठाएगा, और अगर उसकी आवाज को नहीं सुना गया तो आप कह सकते हो बच्चे की पूरा देश सफर करता है, है ना। ये मैंने क्लास में बताते टाइम एग्जाम्पल दिया था कि सीरिया के साथ कुछ ऐसा ही हुआ था कि सीरिया आपको पता होगा तो अरेबिक वर्ल्ड का एक कंट्री है जिसमें आपने सुना होगा कई बार कि आतंकवादियों ने कब्जा कर लिया, आईएसआईएस वहां पे घुस गया, बहुत सारी लड़ाई झगड़ा चल रहा है। सीरिया बहुत सुंदर देश था लेकिन अभी बहुत बर्बाद हो चुका है। उसका रीजन भी कुछ ऐसा ही है कि जब वहां के जो प्रेसिडेंट साहब थे उन्होंने क्या किया, आके अपना मनमानी चलाना स्टार्ट कर दिया। जब वहां के लोगों ने आवाज उठाई, आंदोलन किया, तो उनको मार दिया, उनको टॉर्चर किया। अब फिर लोगों ने क्या किया, हथियार उठा लिए। पहले पीसफुल प्रोटेस्ट चल रहा था, बाद में वो प्रोटेस्ट इतना वायलेंट हो गया कि अभी सीरिया के अंदर अलग-अलग रेबल ग्रुप्स हैं, वो फाइट कर रहे हैं, उसमें बीच में आतंकवादी घुस जाते हैं, और साथ ही साथ बहुत सारे ऐसे कंट्रीज, बड़े-बड़े कंट्रीज जिनको बहुत ज्यादा इंटरेस्ट है सीरिया के रिसोर्सेज के अंदर, वो भी उसमें घुस गए। तो एज ए रिजल्ट पूरा कंट्री और वहां के लोगों का जीवन जो है बेटा वो बहुत खराब हो गया है, है ना। तो मैंने एक एग्जाम्पल दिया था बैच में भी तो कई बार। तो वैसे ही अगर आप देखोगे तो यहाँ पे भी कुछ वैसे ही हालात हैं। अभी क्या है कि श्रीलंकन जो है, देखो श्रीलंका के अंदर जितने भी हमारे तमिल लोग हैं, इनके साथ बहुत ज्यादा भेदभाव किया जा रहा है, इनको डिस्क्रिमिनेट किया जा रहा है। तो डेफिनेट सी बात है यार, आवाज उठाएंगे, और जब इनकी आवाज को कोई नहीं सुनेगा पॉलिटिकल तरीके से, जो इनके आंदोलनों पे, जब इनके जो आंदोलन है, इनके स्ट्रगल्स हैं, इनके ऊपर जो वहां की सरकार है अगर कोई एक्शन नहीं लेगी, इनकी नीड्स एंड डिमांड्स को पूरा नहीं करेगी, तो एक समय ऐसा आएगा कि आप देखोगे कि श्रीलंका के अंदर भी जो लोग हैं वो हथियार उठा लेते हैं, और वहां से शुरू होती है श्रीलंका की इकोनॉमी बर्बाद होना, वहां के जीवन का अस्त व्यस्त होना, यानी आप कह सकते हो शॉर्ट में सिंपल भाषा में कहें तो सिविल वॉर, हिंदी में गृह युद्ध कहते हैं इसे। यानी जब आपके देश के अंदर अलग-अलग ग्रुप्स के बीच में इतनी घमासान लड़ाई हो रही हो कि वो युद्ध जैसा लगने लगे, वॉर जैसा लगने लगे, उसको हम कहते हैं सिविल वॉर। ठीक है, चलिए आगे बात करते हैं।
तो ये तो बात हो गई भाई कि हमारे तमिल्स पे क्या इंपैक्ट पड़ा, और आप कह सकते हैं कि टेंशन स्टार्टेड ग्रोइंग। जो तनाव था सिंघालाज और तमिल्स के बीच का बेटा भी वो क्या हुआ, बढ़ता गया। ठीक है, चलिए अब सवाल ये उठता है कि सर तमिल्स ने रिस्पॉन्स कैसे किया। ये तो चलिए हमने बात कर ली इंपैक्ट का। अब सवाल ये उठता है कि सर तमिल्स का क्या रिएक्शन आया, तमिल्स ने कैसे रिस्पॉन्ड किया, तमिल्स ने कैसे रिएक्ट किया, है ना। चलिए इसके लिए एक काम करते हैं, आपसे पहले एक सवाल करते हैं और सवाल के बाद आपको बताते हैं कि तमिल्स का जो है रिएक्शन कैसा आया है, तमिल्स ने रिएक्ट कैसे किया। चलिए एक बढ़िया सा क्वेश्चन करते हैं, एक बढ़िया सवाल करते हैं, लेट्स डू इट। चलो तो क्वेश्चन है बच्चों आपके लिए, फटाफट से तैयार हो जाइए पेन और कॉपी लेकर के। Which of the following, pen धोखेबाज निकल गया भाई। Which of the following is a part of majoritarian policies? Done है। चलिए चार options, discrimination against Sinhalas in jobs, denying equal political rights to Sinhala, ठीक है, option number C, denying equal political rights to Sinhala, option number C. Buddhism established as official religion, ठीक है, या फिर Sri Lanka gained independence in 1956। Done. चलिए, तो चार ऑप्शन है बेटा, आपको ये बताने हैं कि इनमें से कौन सा ऐसा ऑप्शन है जो मेजोरिटेरियन पॉलिसीज का हिस्सा है, ठीक है, इसका हिस्सा है। तो मैं आपको एज यूजुअल यहाँ 25 सेकंड का समय मैं आपको देता हूं, ठीक है, 25 सेकंड्स का समय आपको मिलता है यहाँ पे बच्चों। तो 25 सेकंड्स के अंदर फटाफट से क्वेश्चन पढ़ लो एक बार कि इनमें से कौन से ऐसा लगता है कि आपको, अ, मेजोरिटेरियन पॉलिसीज का एक बड़ा हिस्सा है, ठीक है, सॉर्टेड है। चलिए, discrimination against Sinhalas in jobs, denying equal political rights to Sinhalas. समय शुरू हो गया आपका। चलिए फटाफट से आंसर करिए कि बुद्धिज्म को एज अ ऑफिशियल रिलीजन यहाँ पे स्टैब्लिश कर दिया गया या फिर श्रीलंका को 1956 में इंडिपेंडेंस मिल गई, ठीक है, डन है। चलिए फटाफट से आंसर करिए जल्दी से, डन है बेटा, ओके सुबह डन कर लिया, चलिए बढ़िया। तो भाई समय हो गया आपका समाप्त। तो देखिए यहाँ पे अगर आप देखोगे सिंघालास की जगह तमिल्स होता तो बात सही थी, तो ऑप्शन ए बी और सी डी भी गलत है बिकॉज श्रीलंका को इंडिपेंडेंस गेन हुआ 1948 में। तो ऑप्शन सी जो है बेटा यहाँ पे बिल्कुल सही था कि Buddhism established as official religion, ठीक है। चलिए अब इसी के साथ बच्चों हम लोग आगे बढ़ेंगे टॉपिक के ऊपर। हम लोग देखेंगे श्रीलंका के जो तमिल्स थे उन्होंने रिएक्ट कैसे किया और उसका क्या रिजल्ट हुआ, तो ये अपन देखेंगे। उसके बाद एकोमोडेशन मॉडल को देखेंगे, फिर हम लोग बात करेंगे different forms of power sharing की, ठीक है। चलिए तो थोड़ा सा टॉपिक और है, फटाफट से आप लोग पानी पी लीजिए, पानी के लिए ब्रेक ले लीजिए और मैं स्टार्ट करता हूं आपके साथ हमारा अगला टॉपिक। चलिए तो फटाफट से स्टार्ट करेंगे बच्चों, फटाफट से पानी पी लो और जल्दी से पानी पी लो भाई, फटाफट से पानी पी लो, पानी पी लो, कुछ खा लो and then we start the next topic. चलिए फटाफट से करिए जल्दी से। तो बच्चों आ, कर लिया हमने क्वेश्चंस फटाफट से, है ना। चलिए तो बहुत सिंपल है यहाँ पे कि अगर अपन बात कर रहे थे एक बढ़िया से मस्त वाले सवाल की, तो मैंने आपसे कहा था कि इसके बाद हम लोग क्या स्टार्ट करेंगे, इसके बाद हम लोग स्टार्ट करेंगे हमारा नेक्स्ट यानी अगला वाला टॉपिक, ठीक है। तो यहाँ पे क्वेश्चन क्या था कि which of the following is a part of majoritarian policies. तो हमने बहुत सिंपल सी बात है, करेक्ट ऑप्शन क्या होना चाहिए, यानी बुद्धिज्म जिसको स्टैब्लिश कर दिया गया था एज द ऑफिशियल रिलीजन। चलिए तो इसके बाद मैंने आपसे यही कहा कि मुझे ये बताइए फटाफट से कि भैया अब इतनी सारी प्रॉब्लम हो गई, इतनी सारी दिक्कत हो गई, परेशानी हो गई, तो बहुत जरूरी है ना यार कि यहाँ पे अभी बच्चों अगर आप देखोगे, चलिए तो बहुत जरूरी है कि यहाँ पे किसी ना किसी तरीके से जो हमारे तमिल्स हैं वो भी तो रिएक्ट करेंगे, डेफिनेट सी बात है। चलिए तो अपना जो अगला टॉपिक है, मस्त वाला जबरदस्त वाला टॉपिक है, तो उसको फटाफट से लिख लेते हैं। तो टॉपिक क्या है भाई कि how did the Sri Lankan Tamils react.
ठीक है, चले तो बच्चों अगर आप देखोगे श्रीलंकन तमिल्स को ना रेगुलरली क्या किया जा रहा है अभी यहाँ पे, रेगुलरली एकदम मतलब बिल्कुल इग्नोर मारा जा रहा है, उनकी बातों को नहीं समझ रहे है ना, उनकी किसी भी जरूरतों को यहाँ पे एक्सेप्ट नहीं कर रहे। तो श्रीलंकन तमिल्स ने क्या किया, यहाँ पे अपनी बातों को सामने वाले तक सुनवाने के लिए पार्टीज और स्ट्रगल्स लॉन्च किए। तो फटाफट से लिख लो भाई जल्दी से कि श्रीलंकन तमिल्स launch parties and struggles, ठीक है, श्रीलंकन तमिल्स ने क्या किया बच्चों, पार्टीज एंड स्ट्रगल्स लॉन्च किए। अब इसका क्या रीजन था, क्या क्या ऑब्जेक्टिव थे इनके, ठीक है, फटाफट से लिख लीजिए जल्दी से। For recognising Tamil as official language, कि भाई तमिल को एज ऑफिशियल भाषा यहां पे रिकॉग्नाइज किया जाए, नंबर वन पॉइंट। बिकॉज अभी आपने क्या देखा कि सिर्फ और सिर्फ सिंघाली भाषा को यहां पे एज एन ऑफिशियल लैंग्वेज माना गया था, ठीक है। तो तमिल्स का एक बहुत बड़ा डिमांड था कि तमिल्स को क्या किया जाए भाई, तमिलियंस को भी यानी तमिल भाषा को भी एज ऑफिशियल लैंग्वेज रिकॉग्नाइज किया जाए। उसके बाद आपको याद होगा बच्चों, तो इनको जॉब्स में अपॉर्चुनिटीज नहीं मिल रही थी, तो इनकी डिमांड थी कि भैया इनको इक्वल अपॉर्चुनिटी दिया जाए, कहां पे, एजुकेशन एंड जॉब्स के अंदर, इन एजुकेशन एंड जॉब्स, ठीक है, यानी जो आपके जॉब्स हैं या यूनिवर्सिटी कॉलेजेस के अंदर जो सीटें हैं वहां पे क्या कर रहे हैं भाई, सिर्फ सिंघालीज को वहां पे पोजीशन दे रहे हैं। तो भाई इनका डिमांड है कि भैया हमको भी तो दो यार, हमारे साथ इतनी नाइंसाफी क्यों, ठीक है। चलिए, और सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट है कि अगर आप देखोगे श्रीलंका के नॉर्थ और ईस्ट के अंदर जो है यहाँ पे तमिल बोलने वालों की जनसंख्या ज्यादा है, तो ये कह रहे हैं कि एटलीस्ट हम जिस इलाके में ज्यादा हैं हमको वहां पे तो थोड़ी पावर दो। तो इनका तीसरा डिमांड था मोर रीजनल ऑटोनॉमी, ठीक है, मोर रीजनल ऑटोनॉमी, यानी जिस इलाके के अंदर बच्चे इनकी पॉपुलेशन अच्छी खासी है उस इलाके में जो है इनको थोड़ी ज्यादा पावर मिलनी चाहिए। तो इन्हीं डिमांड्स को लेकर के जो है हमारे श्रीलंकन तमिल्स ने पार्टीज एंड स्ट्रगल्स को लॉन्च किया। ये तीन नंबर का क्वेश्चन आता है कि why did the Sri Lankan Tamils launch parties and struggles. पिछले कई सालों में बोर्ड्स के अंदर बैक टू बैक पूछा गया है, वेरी इंपॉर्टेंट सेक्शन, तो आप ये तीन पॉइंट्स बड़ी आसानी से लिख के आ सकते हैं, ठीक है बच्चों। चलिए अब देखोगे अच्छे कि यहाँ पे दिक्कत समस्या क्या है कि ये जितनी भी यहाँ पे इनके डिमांड्स हैं इन सबको सिंघाली लीडर्स बिल्कुल भी अनसुना करते रहे। उनके हिसाब से जो है ये इनको कोई जरूरत नहीं है इन डिमांड्स को पूरा करने की। तो सिंघालीज क्या कर रहे हैं, इनको पूरी तरीके से डोमिनेट कर रहे हैं, पूरी तरीके से दबा रहे हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं बच्चों। तो अगर आप देखोगे कि बाय नाइनटीन एटीज 1980 के दशक में क्या होता है बच्चों, बहुत सारे ऐसे पॉलिटिकल ऑर्गेनाइजेशंस बन गए, organisations formed demanding a separate state, demanding a separate state, या फिर आप इसको कह सकते हैं एलम। ठीक है, demanding a separate state. Separate state को तमिल भाषा में क्या कहते हैं बेटा, क्वेश्चन आता है वन नंबर में, इसको हम कहते हैं एलम। क्या बोलते हैं बच्चे इसको हम लोग? सेपरेट स्टेट इसको बोलते हैं एलम। ठीक है, चलिए लिख लीजिए फटाफट से, डन। तो भाई बहुत सारे ऐसे ऑर्गेनाइजेशंस बन गए जिन्होंने कहा कि अभी हमको क्या चाहिए, अभी हमको एक सेपरेट चाहिए, एक इंडिपेंडेंट स्टेट चाहिए, जिसको आप तमिल भाषा में क्या कहते हैं, तमिल भाषा में आप इसे कहते हैं एलम। ठीक है, सॉलिड है। चलिए तो यहां तक लिख लिया, अब हम लोग आगे बढ़ेंगे फटाफट से। तो लेट्स मूव फर्दर। चलिए तमिल स्टेट एलम, डन। ठीक है, चलिए तो अभी क्या हुआ बच्चे, जब इतनी सारी टेंशंस दोनों कम्युनिटीज के बीच में बढ़ गई तो इसका आउटकम क्या हुआ, इसका आउटकम क्या हुआ, उसका रिजल्ट क्या हुआ, इसका रिजल्ट हुआ एक तगड़ी सिविल वॉर। ठीक है, चलिए हेडिंग डालेंगे फटाफट से, outcome of the tensions, done. चलो तो भाई जो इतनी दिक्कत समस्या परेशानी चल रही है, उस परेशानी का रिजल्ट क्या है, उस परेशानी का रिजल्ट क्या है, उस परेशानी का रिजल्ट है हमारा एक जबरदस्त सिविल वॉर। तो tensions increased among Sinhalas and Tamils, और इसका इंपैक्ट क्या है बच्चे, this led to a civil war, thousands died of both the sides of both communities. आप लिख सकते हो कि हजारों की संख्या में जो है ना दोनों तरफ के लोग मरे थे भाई, ऐसा नहीं कि सिर्फ एक इंसान तरफ का लोग मरा हो, तो भाई दोनों ही तरफ के लोग बच्चे जो है हजारों की संख्या में मरे, लोगों के सोर्स ऑफ इनकम खत्म हो गई, इकोनॉमी की हालत खराब हो गई, पूरी राष्ट्र की जो है आप कह सकते हो व्यवस्था जो है बेटा एकदम चरमरा गई, है ना। तो सिविल वॉर का जो अंत हुआ था वो हुआ था बच्चे आपके 2009 के अंदर। Civil war ended in 2009।
ठीक है, चलिए तो हमने क्या देखा कि भाई श्रीलंकन्स ने, श्रीलंका के अंदर क्या हुआ कि जो सिंगालास थे उन्होंने तमिल्स के सारे अधिकार छीन लिए। एज ए रिजल्ट तमिल्स ने उसके अगेंस्ट प्रोटेस्ट किया, लेकिन सिंगालास जो है अपनी बात पे अड़े हुए हैं, तमिल्स को कोई भी अधिकार नहीं दे रहे, कोई भी राइट्स नहीं दे रहे। एज ए रिजल्ट क्या होता है, दोनों कम्युनिटीज में टेंशन इतनी बढ़ जाती है कि ये लोग हथियार उठा लेते हैं, एक दूसरे के अगेंस्ट वायलेंस करते हैं। एज ए रिजल्ट इस सिनेरियो को हम, इस सिचुएशन को क्या कहते हैं बेटा, इसको हम कहते हैं सिविल वॉर। तो ये सिविल वॉर क्या करती है, श्रीलंका की इकोनॉमी बर्बाद कर देती है, वहां के लोग मरते हैं, साथ ही साथ आप कह सकते हो लोगों का जो जनजीवन है वो पूरा यहाँ पे अस्त व्यस्त हो जाता है। तो 2009 के अंदर जो है श्रीलंका के अंदर ये बच्चे सिविल वॉर खत्म हुई थी, लेकिन आज भी इसके जो आफ्टर इफेक्ट्स हैं वो आपको देखने को मिलते हैं, है ना। चलिए आगे बढ़ते हैं हम लोग, लेट्स मूव फर्दर बच्चों। चलो आगे बात करेंगे यहाँ पे हम लोग। तो अब ये तो कहानी हो गई हमारे श्रीलंका की। अब बात करते हैं यार कि बेल्जियम ने ऐसा क्या डिफरेंट किया कि भाई बेल्जियम की जो सरकार है वो यहाँ पे एकदम खुशी खुशी जो है बढ़िया बढ़िया बच गई। चलो तो फटाफट से लिख लेते हैं भाई एकोमोडेशन इन बेल्जियम। ठीक है, एकोमोडेशन इन बेल्जियम। चलिए तो बच्चे अगर आप एकोमोडेशन मॉडल की बात करेंगे तो एकोमोडेशन शब्द का मतलब होता है एडजस्ट करना। क्या करना बच्चों, एडजस्ट करना। तो जो बेल्जियम के लीडर्स हैं उन्होंने एक बात को तो बड़ी बड़े अच्छे समझा कि अगर आप लोगों के डिफरेंसेस को, उनके विविधताओं को रिस्पेक्ट करते हैं और उनको अधिकार देते हैं तो डेफिनेट सी बात है आपका देश जो है बेटा वो काफी ज्यादा खुशहाल रहने वाला है, काफी हंसी खुशी आप जीवन बिता सकते हो। ठीक है, चलिए तो अगर आप देखोगे कि जो लीडर्स थे in the Belgium respected the ethnic differences, ठीक है। फिर अगर आप देखेंगे बच्चे 1970 से बिटवीन 1970 से लेके 1993 के बीच में जो कॉन्स्टिट्यूशन था उसको चार बार चेंज किए गए भाई। कॉन्स्टिट्यूशन वाज अमेंडेड 4 टाइम्स, है ना। अब ऐसा इसलिए किया गया ताकि this was done to accommodate the social differences.
डन। चलिए, तो यहाँ पे Belgium के लीडर्स को एक बात तो समझ में आ गई कि भैया किसी की भी सुप्रीमेसी किसी के ऊपर जो है बिल्कुल भी अच्छी नहीं है, ठीक है। तो अगर आप क्या करोगे, आप डेफिनेट सी बात है अगर लोगों के डिफरेंसेस को रिस्पेक्ट करोगे, लोगों की सम्मान करोगे, उनकी चीजों को, डिमांड्स को पूरा करोगे, तो आपका देश जो है ज्यादा खुशहाल तरीके से जिएगा। चलिए अब मैं आगे बात करूं कि एकोमोडेशन मॉडल के प्रोविजंस क्या थे, है ना, एकोमोडेशन मॉडल के प्रोविजंस क्या थे। चलिए तो देखो कितना बढ़िया तरीके से इन्होंने पावर को शेयर किया। सारे बच्चे यहां ध्यान देंगे फटाफट से बोर्ड के ऊपर। चलो तो अगर आप देखेंगे बच्चे तो क्या हुआ कि number of Dutch speaking Dutch speaking ministers were equal to number of French speaking at the center, at the center. यानी जो बच्चे आपकी सेंट्रल गवर्नमेंट थी वहां पे number of Dutch speaking ministers और number of French speaking ministers को इक्वल कर दिया गया। इसको आप इक्वल रिप्रेजेंटेशन भी कहते हो, है ना, यानी दोनों कम्युनिटीज के जो नंबर ऑफ मिनिस्टर्स हैं वो इक्वल रहेंगे। जो सेंट्रल गवर्नमेंट की पावर है इसको लेकर के जो दो रीजन्स के स्टेट गवर्नमेंट है उनको दे दिया गया, right. Some powers of the centre was given to was given to the state governments of the two region, state government of the two region. मैं शॉर्ट फॉर्म लिख रहा हूं गवर्नमेंट का यहां पे बच्चों। सबसे इंपॉर्टेंट बात कि स्टेट गवर्नमेंट जो है, लिखते जाइए सारे points, were not subordinate to the centre, right. चलिए तो अगर आप देखेंगे बच्चों यहाँ पे क्या किया गया, जो number of Dutch speaking ministers थे उनको फ्रेंच स्पीकिंग मिनिस्टर्स के इक्वल रखा गया सेंट्रल गवर्नमेंट में। सेंट्रल गवर्नमेंट की कुछ पावर्स को लेकर के जो दो अलग अलग रीजन है आपके, फ्लेमिश रीजन, वलोनिया रीजन, वहां की जो राज्य सरकारें हैं, वहां की जो स्टेट गवर्नमेंट्स हैं, उनके हाथ में दे दिया गया, है ना। इसके अलावा अगर आप देखोगे बच्चे, जो स्टेट गवर्नमेंट है वो अभी अपने डिसीजंस के लिए सेंटर को आंसरेबल नहीं है। अगर वो कोई डिसीजन ले रही है, कोई चुनाव कर रही है या कोई भी काम कर रही है, तो उसके लिए जरूरी नहीं कि हर बात जो है वो जाके सेंटर को बताएं। तो यहां पे आप कह सकते हो कि स्टेट गवर्नमेंट को थोड़ा ज्यादा पावरफुल बना दिया गया। फिर जो ब्रसेल्स था बेटा, उसके लिए एक सेपरेट गवर्नमेंट बना दी गई, ब्रसेल्स ज्यादा सेपरेट गवर्नमेंट।
अब यहां पे भी अगर आप देखोगे तो जो नंबर ऑफ फ्रेंच स्पीकिंग है they were equal to number of Dutch speaking, Dutch speaking ministers. Done. चलिए, अब सवाल कई बार आता है कि why did the French accept equal representation in Brussels. ठीक है, कई बार आपसे क्वेश्चन पूछेगा कि फ्रेंच ने इक्वल रिप्रेजेंटेशन क्यों एक्सेप्ट किया ब्रसेल्स के अंदर। इसका सीधा सिंपल जवाब है क्योंकि जब कंट्री की बात आई, देश की बात आई जहां पे डच मेजोरिटी में थे, तो उन्होंने सेंट्रल गवर्नमेंट के अंदर इक्वल रिप्रेजेंटेशन को एक्सेप्ट किया था, यानी डच स्पीकिंग और फ्रेंच स्पीकिंग जो मंत्री हैं उनका नंबर सेम होगा। और इसी वजह से जो हमारे बच्चे आपके फ्रेंच स्पीकिंग है जो कि आपके ब्रसेल्स के अंदर मेजोरिटी में थे, इन्होंने इस इक्वल रिप्रेजेंटेशन को एक्सेप्ट किया। यानी ब्रसेल्स की जो सरकार होगी, गवर्नमेंट होगी, वहां पे भी जो फ्रेंच स्पीकिंग है और डच स्पीकिंग है वो दोनों ही बेटा एक ही आप कह सकते हैं नंबर में प्रेजेंट हो गए। ठीक है, चलिए अब मजे की बात यह है कि इन सबके अलावा अगर आप देखोगे बच्चों तो एक और सरकार यहाँ पे बनाई गई थी, ठीक है, उसको हम कहते हैं कम्युनिटी गवर्नमेंट। क्या बोलते हैं इसको हम लोग बच्चे? Community government. ये क्वेश्चन बहुत अच्छा है, कई बार आता है, ठीक है। इट वाज अपॉइंटेड या it was elected by the members, लिखते जाओ फटाफट से, belonging to one language community. ठीक है, चलें, कौन कौन सी लैंग्वेज कम्युनिटीज है बच्चे हमारे पास? डच है, फ्रेंच है, जर्मन है। चलिए डन, सॉर्टेड। तो हमने क्या देखा अभी यहाँ पे कि अपार्ट फ्रॉम जितनी भी सरकारें आपको देखने को मिल रही हैं अभी Belgium के अंदर, इसके अलावा इन्होंने क्या किया कि एक सेपरेट गवर्नमेंट बनाई जिसको आप कहते हैं कम्युनिटी गवर्नमेंट। अब ये कम्युनिटी गवर्नमेंट इसलिए बनाई गई थी ताकि जो अलग अलग लैंग्वेज कम्युनिटी के लोग हैं उनके जो कल्चर रिलेटेड प्रॉब्लम्स हैं, जो उनके लैंग्वेज रिलेटेड इश्यूज हैं, इन सबको सॉल्व करने के लिए उन्हीं की कम्युनिटी का कोई मेंबर होगा तो शायद बेहतर रहेगा। तो अभी क्या है, अब इनको अधिकार दे दिया गया कि भैया डच लोग, फ्रेंच लोग, जर्मन लोग, ये लोग अपने अपनी कम्युनिटी गवर्नमेंट इलेक्ट कर सकते हैं। अब होगा क्या कि जो एक कम्युनिटी गवर्नमेंट इलेक्टेड है, क्योंकि इन्हीं ने चूज की है, तो डेफिनेट सी बात है कि अगर अपने ही कम्युनिटी का बंदा होगा तो हमारे लिए सही कानून बनाएगा, है ना। तो भाई जैसे मान लीजिए कि डच ने अपना चूज किया, तो अगर डच बंदा ही डच से रिलेटेड कानून बनाएगा तो डेफिनेट सी बात है सबको एक्सेप्टेबल होगा, है ना। मान लीजिए कि कोई कल्चर रिलेटेड कानून बनाना है, तो अगर डच बंदा डच वालों के लिए बनाएगा तो वो भी एक्सेप्ट कर लेंगे, लेकिन मान लीजिए जर्मन बंदा डच वालों के लिए बनाए तो लोग एक्सेप्ट नहीं करेंगे। तो इसी वजह से लड़ाई झगड़ा खत्म करने के लिए इन्होंने क्या किया है, कम्युनिटी गवर्नमेंट बना दी। ठीक है, चलिए, तो इसके पास किसके रिगार्डिंग पावर थी? It had the power regarding.
It had the power regarding culture, educational और लैंग्वेज रिलेटेड इश्यूज, ठीक है। यानी लोगों के कल्चर, संस्कृति, उनकी भाषा या उनके एजुकेशन से जुड़ी अगर कोई प्रॉब्लम्स है तो उसको सॉल्व करने का पावर था किसके पास? कम्युनिटी गवर्नमेंट के पास। अब फ्रेंच वालों ने अपने लिए एक बढ़िया चूज कर ली, तो फ्रेंच की भाषा से जुड़े या उनके कल्चर से जुड़े अगर कोई प्रॉब्लम्स होंगे तो उन्हीं का चूज किया हुआ बंदा उसको सॉल्व करेगा। तो इससे क्या होगा, लड़ाई झगड़े का कॉन्सेप्ट ही खत्म हो गया, ठीक है, सर्टेन है। चलिए, तो ये एक स्पेशलिटी है हमारे बेल्जियम मॉडल ऑफ डेमोक्रेसी की। तो जहां पे इन्होंने क्या किया कि बेल्जियम ने, और साथ ही साथ अगर आप देखोगे जो हमारी बेल्जियम है बच्चों, उसने क्या किया, सारे डिफरेंसेस को यहाँ पे एक्सेप्ट किया, सारे डिफरेंसेस को अप्रिशिएट किया और उनको अपनी डेमोक्रेसी के अंदर आप क्या कह सकते हैं, अपने डेमोक्रेटिक सेटअप में। डेमोक्रेटिक सेटअप इसलिए कह रहा हूं क्योंकि पावर को शेयर किया जा रहा है, है ना। ऐसा नहीं कह रहा हूं कि ऑफिशियली प्रधानमंत्री या ऐसा कुछ है। तो यहाँ पे कहने का मतलब है कि जिस तरीके से उन्होंने पावर को शेयर किया, एक बड़ा डेमोक्रेटिक नेचर है, है ना। और इस तरीके से उन्होंने सारी कम्युनिटीज को अपने यहाँ जगह दी, सबके डिफरेंसेस को एक्सेप्ट किया। तो अगर आप देखेंगे कि बेल्जियम एंड श्रीलंका के बीच में डिफरेंस क्या है, है ना, कि Belgium and Sri Lanka, what's the difference. अब यहां पे डिफरेंस क्या है, क्वेश्चन कई बार आपसे पूछता है कि भैया दोनों के power sharing के मेथड में डिफरेंस क्या है, ऐसा क्या अलग कर दिया इन्होंने। देखिए बहुत सिंपल है, अगर हम बेल्जियम की बात करेंगे तो बेल्जियम में जो लीडर्स थे इनको क्लियर था कि leaders understood that unity of the country can only be maintained can only be maintained by respecting the needs of different communities, है ना। और श्रीलंका के साथ प्रॉब्लम क्या थी भाई, श्रीलंका के साथ प्रॉब्लम क्या थी बच्चों? डन। तो श्रीलंका के साथ प्रॉब्लम क्या थी? श्रीलंका देखो, अब यहां पे जो हमारे बेल्जियम के लीडर्स थे उन्होंने ये समझा कि अगर देश की यूनिटी बनानी है तो आपको सारे कम्युनिटीज को रिस्पेक्ट देनी पड़ेगी। श्रीलंका में ऐसा नहीं था। श्रीलंका में क्या हुआ कि majority community dominated the minority. ऐसे क्या हुआ, this disturbed the country's unity, है ना। चलिए, तो हमने क्या देखा बेटा अभी यहाँ पे कि Sri Lanka के अंदर क्या हुआ कि मेजॉरिटी कम्युनिटी ने डोमिनेट करना स्टार्ट कर दिया, जिसका रिजल्ट ये हुआ कि भाई सिविल वॉर क्रिएट हो गई एंड एज अ रिजल्ट पूरे देश की जो यूनिटी थी वो अभी यहाँ पे खराब हो गई, है ना। तो इसीलिए कहते हैं भैया कि हमको पावर हमेशा से शेयर करनी चाहिए, बिकॉज power sharing से क्या होता है बच्चों, power sharing से यहाँ पे हमेशा जो कॉन्फ्लिक्ट्स हैं बेटा आपके वो हमेशा बच्चे सॉल्व हो जाते हैं, राइट। चलिए, तो and this brings to our next question, ये हमें हमारे अगले क्वेश्चन पे लेकर के आता है एंड वो है कि why is power sharing desirable. Power sharing desirable क्यों है, है ना। ये क्वेश्चन कई बार आता है कि why is power sharing desirable. Basic से आसान से सवाल है कि भैया power sharing आपको क्यों करनी चाहिए, क्या इसके कारण है, क्या इसके रीजंस है। तो देखिए अगर हम बात करें, पावर हमेशा दो कारणों के लिए शेयर की जाती है, पहला प्रूडेंशियल और दूसरा मॉरल। तो अभी तक हमने देखा कि जब पावर शेयर की गई तो हमेशा जो क्या हुआ बच्चे, जब फॉर एग्जाम्पल अगर हम बात करें कि Belgium की, कि Belgium में क्या हुआ, पावर शेयर करने से क्या हुआ, जो अलग-अलग सोशल ग्रुप्स थे उनके बीच में लड़ाई झगड़े का जो कॉन्सेप्ट था वो खत्म हो गया और लोग जो है खुशी-खुशी वहां पे जी पा रहे हैं, है ना। चलिए, तो नंबर वन, अगर प्रूडेंशियल की बात करें तो it helps to reduce the possibility of conflict between different social groups, ठीक है। चलिए, अगर आप देखोगे कि भाई Belgium में अगर पावर को शेयर नहीं किया जाता तो दोनों कम्युनिटीज के बीच में झगड़ा होता, झगड़ा होता तो भैया उससे देश को नुकसान होता, लड़ाई झगड़े से वायलेंस होती, आपका काम धंधा बंद हो जाता, लोगों का रोजगार चला जाता, लोग मर जाते। लेकिन पावर को शेयर करने से क्या हुआ, जो पॉसिबिलिटी थी मतभेद होने की, लड़ाई होने की अलग-अलग पॉलिटिकल ग्रुप्स के बीच में, सोशल ग्रुप्स के बीच में, वो यहाँ पे अभी काफी ज्यादा कम हो गई, ठीक है। फिर इससे क्या होगा बच्चे, जब लड़ाई नहीं होगी तो बेटा वायलेंस भी नहीं होगा, it avoids violence, it avoids violence. जब लड़ाई नहीं होगी तो बेटा वायलेंस भी नहीं होगा, हिंसा भी नहीं होगी। और तीसरा इंपॉर्टेंट बात क्या है कि it ensures the stability of the political order, ensures the stability of the political order.
Stability of the political order. Done है। चलिए, तो इंपॉर्टेंट क्या है बच्चे कि आप अगर लड़ाई झगड़ा किसी देश में नहीं होगा तो वहां की सरकार भी जो है बेटा बहुत स्मूथली रन करेगी, है ना, बहुत स्मूथली, बिना किसी दिक्कत, बिना किसी परेशानी के। तो सब कुछ एक power sharing पे डिपेंड करता है कि power sharing से क्या होता है, लोगों के बीच में लड़ाई झगड़े नहीं होते, लड़ाई झगड़े नहीं होता तो हिंसा नहीं होती, वायलेंस नहीं होता, वायलेंस नहीं होता तो देश अच्छे से चलता है, स्मूथली चलता है, पॉलिटिकल ऑर्डर स्टेबल रहता है। तो पहले सेट ऑफ रीजंस को हम कह सकते हैं प्रूडेंशियल। प्रूडेंशियल का मतलब होता है केयरफुली, सोच समझ करके, दिमाग लगा करके कोई डिसीजन लेना, ठीक है, तो इसको हम कहते हैं प्रूडेंशियल। और दूसरे सेट ऑफ रीजंस को हम कह सकते हैं मॉरल। मॉरल का मतलब क्या है, एक नैतिक तरीके से। तो मॉरल में अगर हम बात करें तो power sharing is the spirit of democracy, power sharing is the spirit of democracy. यानी अगर हम बात करें डेमोक्रेसी की, लोकतंत्र की, तो लोकतंत्र का जो सबसे मूल आधार है, यानी लोकतंत्र का जो बेसिक आइडिया है बेटा, वो इसी बारे में है कि हर चीज को शेयर करना चाहिए, पावर को हमेशा डिवाइड करना चाहिए, ठीक है। तो कभी भी आप देखोगे कि पावर, जो पॉलिटिकल पावर है, power is shared with people in a democracy, है ना। हमेशा जो पॉलिटिकल पावर है बेटा वो लोगों के साथ किसी भी लोकतंत्र के अंदर, किसी भी डेमोक्रेसी के अंदर शेयर किया जाता है। कैसे शेयर किया जाता है? लोगों को फंडामेंटल अधिकार दे करके, उनको वोटिंग राइट्स दे करके, अगर उनके साथ कुछ बुरा होता है तो उनके पास अधिकार होता है कि वो कोर्ट में जा करके, अदालत में जा करके अपने लिए इंसाफ मांग सकें। ऐसे कई सारे प्रोविजंस होते हैं जिससे लोगों के साथ पॉलिटिकल पावर को शेयर किया जाता है। और सबसे इंपॉर्टेंट बात क्या है कि डेमोक्रेटिक सरकार बेटा लेजिटिमेट सरकार है। डेमोक्रेटिक गवर्नमेंट इज लेजिटिमेट। जो आपकी डेमोक्रेटिक सरकार है वो लेजिटिमेट है। लेजिटिमेट का मतलब क्या होता है बेटा, यानी chosen by people and answerable to them, and answerable to them. Simple है। तो अगर आप देखोगे कि डेमोक्रेटिक सरकार जो होती है बेटा वो लेजिटिमेट सरकार होती है। लेजिटिमेट का मतलब होता है कि इसको लोगों ने चुना है और अपने हर एक डिसीजन के लिए ये लोगों को आंसरेबल है, जवाबदेही है इसके पास। अगर कुछ गलत करती है, कुछ काम नहीं करती, तो लोग पूछ सकते हैं कि ऐसा क्यों हो रहा है, बिकॉज लोगों ने उनको चुना है। तो यही डेमोक्रेसी की खासियत है, यही power sharing की खासियत है कि power sharing को हम दो रीजन से करते हैं, प्रूडेंशियल और मॉरल, ठीक है। चलिए अब हम लोग फटाफट से आगे बढ़ेंगे बच्चों, जल्दी से आगे बढ़ेंगे। चलिए तो अब आ जाते हैं बच्चे हमारे चैप्टर के लास्ट सेक्शन पे। कुछ ही टॉपिक, कुछ ही मिनट का चैप्टर आपका बचा है। तो हमारे चैप्टर का लास्ट सेक्शन जिसका नाम है फॉर्म्स ऑफ power sharing, ठीक है, फॉर्म्स ऑफ power sharing.
ठीक है, फॉर्म्स ऑफ power sharing. अब अगर आप देखोगे बच्चों कि power sharing को लेकर के ना बहुत सारे रॉन्ग आइडियाज थे लोगों के मन में, कि wrong ideas about power sharing. लोगों का मानना था कि अगर पावर को शेयर किया जाएगा मतलब पावर डिवाइड हो रही है, मतलब आपका देश जो है बेटा वो काफी ज्यादा कमजोर हो जाएगा, देश या सरकार आपकी काफी ज्यादा कमजोर हो जाएगी। ठीक है, कंट्री या गवर्नमेंट विल बिकम वीक, है ना। तो लोगों का ये मानना था कि अगर पावर को शेयर किया जाएगा तो मतलब पावर डिवाइड हो जाएगी, इसका मतलब जो भी आपकी कंट्री है, जो भी आपकी सरकार है, वो काफी ज्यादा कमजोर हो जाएगी, काफी ज्यादा वीक हो जाएगी। ठीक है, चलिए, तो लोग ऐसा मानते थे, है ना, लोग ऐसा मानते थे, पीपल बिलीव्ड कि जितनी पावर है should be in the hands of one person, ठीक है, should be in the hands of one person, right. तो मतलब कुल मिलाकर अगर आप देखोगे तो power sharing को लेकर के लोगों के दिमाग में बहुत सारे गलत आइडियाज हैं। Power sharing का मतलब है पावर आपकी डिवाइड हो जाएगी, यानी कंट्री आपकी कमजोर पड़ जाएगी, कोई डिसीजन आप जो है क्विकली नहीं ले पाओगे। लोग ये भी मानते थे कि जो पावर है, पॉलिटिकल पावर को हमेशा एक आदमी के हाथ में होना चाहिए। अब आप खुद सोचो यार, कितना अपने आप में गलत बात है। ठीक है, तो लोगों का ये मानना था कि अगर एक आदमी के हाथ में पावर नहीं होगी तो क्विक डिसीजंस आप नहीं ले सकते, otherwise quick decisions can not be taken, can not be taken. Done. चल, तो भाई ये कुछ रॉन्ग आइडियाज थे अबाउट power sharing कि भैया power sharing में अगर आप पावर को डिवाइड कर दोगे, शेयर कर दोगे तो सारी चीजें बहुत डिले हो जाएंगी, लोग अभी डिसीजन सही से नहीं ले पाएंगे और कोई भी काम अगर करना है तो बहुत लेट लतीफ होगा। हालांकि ये सारी बातों को एकदम पूर्ण विराम लगाते हुए हम लोग आगे बढ़ते हैं। ये सारी बातें अपने आप में बिल्कुल गलत है, ऐसा कुछ नहीं है। जब आप पावर शेयर करते हो तो आप एक बेहतर अपॉर्चुनिटी प्रोवाइड करते हो पॉलिसी मेकर को कि जब बात में डिबेट होता है, डिस्कशन होता है, तो एक अच्छी पॉलिसी का अच्छा कानून बनता है। चलिए आइए फिलहाल हम लोग बात करते हैं बच्चे the different forms of power sharing की, और इसमें नंबर वन आता है आपका हॉरिजॉन्टल power sharing या horizontal form of power sharing. Horizontal form का मतलब क्या होता है बच्चे? कोई चीज जो सीधी सीधी लेटी हो, हॉरिजॉन्टल मतलब सीधी लाइन। तो यहां पे आप क्या कर रहे हो, यहां पे बच्चे हम लोग पावर को शेयर कर रहे हैं between organs of the government.
Power shared between organs of the government placed at same level, placed at same level. Done. चले तो बच्चों अगर आप देखोगे, चले ठीक है, चले तो बच्चे अगर हम देखेंगे तो अभी इंडिया में तीन मेजर ऑर्गन्स है गवर्नमेंट के। लेजिस्लेचर जिसका काम है कानून बनाना, एग्जीक्यूटिव जिसका काम है इन कानूनों को, इन पॉलिसीज को लोगों तक पहुंचाना, एग्जीक्यूटिव, और तीसरा हमारा जुडिशरी, यानी इसका काम है कि अगर कोई डिस्प्यूट हो जाए, कोई लड़ाई झगड़ा हो जाए, कोई प्रॉब्लम हो जाए, कोई गलत पॉलिसीज आ जाए, तो उस केस में उस चीज को डिसाइड करना। ठीक है, अगर आप देखोगे ये तीनों जो है बेटा सेम लेवल पे प्लेस्ड हैं, कहने का मतलब है कोई एक दूसरे से ज्यादा पावरफुल नहीं है। ठीक है, अब इससे होता क्या है, इससे फायदा क्या है, इसका बेनिफिट क्या है? This helps them to keep a check on each other's power, है ना। So it is also called system of checks and balances. ठीक है, चलिए तो हमने क्या देखा बच्चों यहां पे, नंबर वन, हॉरिजॉन्टल का मतलब होता है सीधा सीधा यानी लेटा हुआ। अगर आप देखोगे तो ये एक सीधी लाइन में लेजिस्लेचर इनका काम है कानून बनाना, एग्जीक्यूटिव का काम है उन कानूनों को, पॉलिसीज को लागू करना। अगर कोई डिस्प्यूट, झगड़ा, परेशानी हो जाती है तो उसको सॉल्व करने का काम जुडिशरी का, यानी हमारे courts, supreme court, high court, district court. तो अगर आप देखोगे सारे लेवल्स ऑलमोस्ट इक्वली पावरफुल हैं, जिससे क्या होता है कि ये एक दूसरे पे नजर बना के रखते हैं कि कहीं ऐसा ना हो कि कोई ज्यादा पावरफुल हो जाए। तो इससे क्या होता है बच्चे, जो पावर है ना वो बेटा बैलेंस रहती है। इस वजह से हम उसको system of checks and balances भी कहते हैं। तो ऐसे फॉर्म ऑफ power sharing को आप कह सकते हो horizontal form of power sharing, जहां पे पावर को शेयर किया जा रहा है between organs of the government. ठीक है, ये क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है, आपसे कई बार पूछेगा तो प्लीज इसको याद रखिएगा। अगला नंबर, सेकंड नंबर आता है vertical form of power sharing. ठीक है, vertical form of power sharing. अगर आप देखोगे तो किसी भी फेडरलिज्म क्या कहता है, अगर आप किसी भी फेडरल गवर्नमेंट की बात करेंगे, किसी भी फेडरल गवर्नमेंट की बात करेंगे तो यहां पे हमेशा दो लेवल्स तो होते ही हैं, मिनिमम टू लेवल्स होते हैं, दो से ज्यादा भी हो सकते हैं, है ना, मिनिमम मैं कह रहा हूं। तो यहां पे एक गवर्नमेंट होगी, एक आपकी नेशनल गवर्नमेंट होगी, है ना, जो नेशनल लेवल पे राज्य चला रही है, आपका देश चला रही है, और एक आपकी बच्चे प्रोविंशियल लेवल पे सरकार होगी।
ठीक है, तो अगर आप देखोगे किसी भी फेडरल गवर्नमेंट में, फेडरलिज्म क्या कहता है, यानी एक ऐसा स्ट्रक्चर ऑफ गवर्नमेंट जहां पे गवर्नमेंट के दो या दो से ज्यादा लेवल्स हों। ठीक है, तो इसमें किसी भी फेडरल गवर्नमेंट के अंदर एक सरकार होती है जो देश चलाती है, एक सरकार होती है जो आपके राज्य या फिर स्टेट चलाती है। अगर हम भारत की बात करें, अगर हम इंडिया की बात करें, तो इंडिया में बच्चे क्या है कि इंडिया में हमारे पास नंबर वन, एक तो हमारी यूनियन गवर्नमेंट है जिसको आप कहते हो सेंट्रल गवर्नमेंट, ये है हमारी नेशनल लेवल पे, यानी देश को चलाने का काम किसका है, हमारी यूनियन गवर्नमेंट का। ठीक है, तो ये हो गई हमारी नेशनल लेवल पे। फिर सेकंड पे आती है हमारी स्टेट गवर्नमेंट, है ना, सेकंड पे आती है हमारी स्टेट गवर्नमेंट है जिसका काम है हमारे स्टेट को चलाने का। ठीक है, इसको आप कहते हैं स्टेट लेवल। और लास्ट आती है हमारी लोकल गवर्नमेंट जिसका पावर सबसे कम है यहाँ पे। लास्ट आती है हमारी लोकल गवर्नमेंट बच्चों, जिसका पावर सबसे कम है, और ये आपके लोकल लेवल पे है, यानी आपकी पंचायत हो गई, आपका जिला परिषद हो गया, म्यूनिसिपैलिटीज हो गई। तो आप देखोगे कि भारत में ये जो पूरा सिस्टम है, है ना, ये तीन लेवल्स में डिवाइडेड है, यानी आपकी यूनियन गवर्नमेंट, जिसको आप सेंट्रल गवर्नमेंट कहते हैं, है ना, नेशनल लेवल पे स्टेट गवर्नमेंट, फिर आपका लोकल गवर्नमेंट। तो इस फॉर्म ऑफ power sharing को हम क्या कहते हैं बच्चे, vertical form of power sharing. Vertical form का मतलब होता है power shared between, power is shared between levels of the government, power is shared between levels of the government. ठीक है, डन। चलिए, तो जब कभी भी पावर को आप लेवल्स ऑफ द गवर्नमेंट के बीच में शेयर करते हैं, यानी एक टॉप लेवल है, फिर उससे नीचे, फिर उससे नीचे, तो इसको हम कहते हैं vertical form of power sharing. जैसे भारत के अंदर अगर आप देखोगे तो हमारे पास एक सरकार है जो देश चला रही है। करंट में अगर हम बात करें तो एनडीए सरकार यानी नेशनल डेमोक्रेटिक अलायंस, जिसकी मेजर पार्टी बीजेपी है, सरकार को देश चला रही है ना, देश मतलब पूरा देश चला रही है। फिर अलग अलग भारत के जो स्टेट्स हैं उनमें अलग अलग सरकारें हैं, है ना, तो वहां के चीफ मिनिस्टर हैं वो अपने स्टेट को रन कर रहे हैं। फिर आपके लोकल लेवल पे आपकी विलेज पंचायत हैं, ग्राम सभा है, है ना, आपके जिला परिषद है, तो ये सब करके जो है क्या करती हैं बच्चों, लोकल लेवल पे पूरे एडमिनिस्ट्रेशन को मैनेज करती हैं, और इसी को हम कहते हैं vertical form of power sharing. ठीक है प्यारे बच्चा बड़ी, चलिए आगे बढ़ते हैं फटाफट से। ओके, तो अगर आप देखोगे कि यहाँ पे कॉन्स्टिट्यूशन जो है क्लियरली हर एक लेवल की पावर को डिफाइन करता है। ठीक है, चलिए, तो constitution defines power of each level. ठीक है, power of each level, done है। चलिए आगे बात करते हैं जल्दी से बच्चों। चलिए, तो तीसरे नंबर पे आता है बच्चे जब आप अलग अलग सोशल ग्रुप्स यानी सामाजिक समुदायों के साथ जो है बच्चे आप जब पावर को शेयर करते हैं। ठीक है, फॉर एग्जांपल अगर आप देखेंगे power sharing among social groups, चलिए लिख लेते हैं इसको।
Power sharing among social groups, ठीक है। फिर अगर आप देखोगे बच्चों कि पावर को कई बार shared with religious and linguistic groups, इसका एग्जांपल आप कम्युनिटी गवर्नमेंट दे सकते हो Belgium में, example community government in Belgium, ठीक है। एग्जांपल आप दे सकते हो बच्चों यहाँ पे कम्युनिटी गवर्नमेंट इन Belgium का, फटाफट से लिख लो जल्दी से, ठीक है। चलिए नाउ फिर अगर आप देखोगे बच्चे तो क्या होता है कि समाज में बहुत सारे अलग-अलग धर्म के लोग रहते हैं, अलग-अलग लैंग्वेज बोलने वाले लोग रहते हैं, तो कई बार पॉलिटिकल पावर उनके साथ भी शेयर की जाती है। जैसे Belgium के अंदर हमने कम्युनिटी गवर्नमेंट बनाई, क्यों बनाई? ताकि जो अलग-अलग भाषा बोलने वाले लोग हैं उनकी समस्याओं को सॉल्व किया जा सके, ठीक है। फिर अगर आप देखोगे कि पावर शेयर्ड अमंग, ठीक है, पावर शेयर्ड अमंग जो weaker sections of the society होते हैं, फॉर एग्जाम्पल आपके विमेन हो गए, जैसे हमारी महिलाएं हो गई, है ना, आपके विमेन हो गए, रिलीजियस माइनॉरिटीज हो गई जिनकी संख्या कम है देश के अंदर, या फिर आपके डिप्रेस क्लासेस हो गए, फॉर एग्जाम्पल एससी हो गए हमारे देश में, एसटी हो गए, शेड्यूल ट्राइब या ओबीसी, अदर बैकवर्ड क्लासेस हो गए, ठीक है। तो अगर आप देखोगे तो बच्चे कहीं ना कहीं पावर इनके साथ भी शेयर किया जाता है। और ऐसा क्यों किया जाता है, ठीक है, ऐसा इसलिए किया जाता है ताकि बच्चे हर एक इंसान को डेमोक्रेसी के अंदर इक्वल अधिकार मिले। फॉर एग्जाम्पल अगर आप देखोगे तो विमेन के केस में यहाँ पे सीट्स रिजर्व की गई हैं लोकल बॉडीज। अगर आप माइनॉरिटीज एंड डिप्रेस क्लासेस की बात करोगे तो यहाँ पे रिजर्वेशन दिया जाता है एजुकेशन एंड जॉब्स में, reservation in education and jobs, right. चलिए तो बच्चे अगर हम देखें यहाँ पे तो पावर को शेयर किया जाता है कई सारे ग्रुप्स के साथ। समाज के अंदर अलग-अलग ग्रुप्स हैं, कुछ ऐसे हैं जो कि काफी समाज में वीक हैं, फॉर एग्जाम्पल जैसे आपकी महिलाएं हो गई, कुछ रिलीजियस माइनॉरिटीज हो गए, यानी ऐसे रिलीजन जिनकी संख्या जो है बहुत कम है देश के अंदर, ठीक है।
डिप्रेस क्लासेस जैसे शेड्यूल कास्ट, शेड्यूल ट्राइब, ओबीसी, तो इन सबको बहुत समाज में बहुत टाइम से अधिकार नहीं मिले। तो इनके साथ अधिकार शेयर करने से क्या होगा, इनके बीच की टेंशंस कम होंगी, इनको इक्वल बेनिफिट्स मिलेंगे और ये भी समाज में सम्मान के साथ जी पाएंगे। तो आप देखोगे रिजर्वेशन पॉलिसी को लाया ही इसलिए गया था ताकि जितने भी ऐसे कास्ट हैं हमारे देश के अंदर, जितने भी ऐसे ग्रुप्स हैं जिनको पुराने जमाने में अधिकार नहीं मिले, अभी उनको प्रॉपर अधिकार दिया जाए, अपॉर्चुनिटी दी जाए, चाहे वो एजुकेशन हो या फिर आपका जॉब्स हो, है ना। चलिए आगे बात करते हैं बच्चे ना। तो ये तो हमारा बच्चे पूरा हिसाब किताब हो गया भाई कि किस तरीके से हम लोग अलग अलग सोशल ग्रुप्स के अंदर पावर को शेयर करते हैं। देखिए इसका ऑब्जेक्टिव बहुत सिंपल है, इसका ऑब्जेक्टिव वही है कि इक्वल सामाजिक और पॉलिटिकल राइट्स देना, ठीक है। तो अगर हम ऑब्जेक्टिव की बात करेंगे तो ऑब्जेक्टिव बहुत सिंपल है। ऑब्जेक्टिव है to give equal political and social rights, right. चलिए अब इसी के साथ आ जाते हैं हमारे लास्ट और आखिरी power sharing पे, यानी power sharing among pressure groups and political parties and political parties. Done, ठीक है। चलिए ओके, तो अगर आप देखोगे कि डेमोक्रेसी के अंदर क्या होता है, लोकतंत्र के अंदर क्या होता है, लिख लेते हैं फटाफट से कि इन डेमोक्रेसी लोगों के पास पावर है टू चूज देयर रिप्रेजेंटेटिव्स या पीपल चूज देयर लीडर्स। भाई लोग अपने नेता चुनते हैं, है कि नहीं? चलिए, एंड लोग अपने नेता कैसे चुनते हैं? With the help of voting, right. They do this with the help of voting. यानी अगर आप देखोगे बच्चों तो चुनाव होते हैं, इलेक्शंस होते हैं, ठीक है। तो बच्चे क्या होता है, जो डिफरेंट पॉलिटिकल पार्टीज होती है, they contest elections try to win and form government, and form government, ठीक है। चलिए सॉर्टेड है ना। तो अगर आप देखोगे बच्चों कि कभी भी आ, किसी भी डेमोक्रेसी के अंदर लोगों के पास अधिकार है कि अपने लीडर्स चुन सकते हैं। कैसे चुनते हैं वो बेटा? वोटिंग्स के थ्रू, इलेक्शंस होते हैं, चुनाव होते हैं, अलग अलग पॉलिटिकल पार्टीज उस चुनाव में खड़ी होती हैं, जो पॉलिटिकल पार्टी जीतती है वो बेटा वहां पे आपकी सरकार फॉर्म करती है। क्या होता है कि कभी कभी sometimes two or more political parties join hands, इसको हम कहते हैं अलायंस, this is called alliance, ठीक है। और अगर ये अलायंस इलेक्शन जीत जाता है, if this alliance wins elections, जो गवर्नमेंट फॉर्म होती है बेटा is called coalition government. Done, sorted. चलिए, तो हमने क्या देखा बच्चे अभी यहां पे कि कई बार ऐसा होता है दो या दो से ज्यादा पॉलिटिकल पार्टीज हाथ मिला लेती हैं आपस में और एक बड़ा ग्रुप बना देती हैं। ऐसे बड़े ग्रुप को आप कहते हैं अलायंस। और मान लीजिए ये अलायंस अगर चुनाव जीत जाता है तो जो सरकार फॉर्म होती है उसको हम लोग कहते हैं बेटा क्या कहते हैं उसको हम लोग कहते हैं कोएलिशन गवर्नमेंट या फिर गठबंधन की सरकार, ठीक है, सॉर्टेड है। चलिए अब अगर आप देखोगे कि कई बार ऐसा होता है कि जो हमारे किसान वगैरह हैं बेटा ये भी ग्रुप्स फॉर्म कर लेते हैं। Groups are formed by groups are formed by industrialist, farmers, है ना, बिजनेसमैन, राइट। चलिए, तो अगर देखोगे बच्चे कई बार जो है हमारे फार्मर्स, इंडस्ट्रियलिस्ट, बिजनेसमैन ये लोग कुछ ग्रुप फॉर्म्स करते हैं to fight for their interest, ठीक है, अपनी जरूरतों के लिए, अपने डिमांड्स के लिए लड़ने के लिए। इनको आप कह सकते हो these are called interest groups और प्रेशर ग्रुप्स, ठीक है। चलिए भाई, ये चुनाव नहीं लड़ते, they do not contest elections, but share political power, but share political power. कैसे पॉलिटिकल पावर शेयर करते हैं बच्चे? By participating in government communities, participating in government committees, ठीक है, या फिर कई बार आप देखोगे by influencing the decision of the government, government decision, कैसे? थ्रू प्रोटेस्ट, स्ट्रगल, डन। चलिए, तो हमने भी क्या देखा, लास्ट पॉइंट हमने देखा बच्चे कि कई बार ऐसा होता है कि बहुत सारे जो इंडस्ट्रियलिस्ट हैं, फार्मर्स हैं, बिजनेसमैन हैं, ये अपने ग्रुप्स बना लेते हैं। क्यों बनाते हैं भाई? इनके भी बहुत सारे डिमांड्स होते हैं, नीड्स होते हैं, उनको पूरा करने के लिए, है ना। अब क्या होता है कि भाई ये इलेक्शंस फाइट नहीं करते, तो ये जो ग्रुप्स फॉर्म करते हैं ना बेटा, इसको हम कहते हैं प्रेशर ग्रुप्स या इंटरेस्ट ग्रुप्स, ठीक है। तो ये लोग क्या करते हैं, ये लोग इलेक्शन फाइट नहीं करते, लेकिन कई बार ये पॉलिटिकल पावर को शेयर करते हैं। कैसे शेयर करते हैं? मान लीजिए सरकार ने कोई कानून बनाया, जैसे अभी फार्म बिल्स आए थे, है ना, तो उसमें क्या था, आपने देखा होगा किसान बड़ा तगड़ा आंदोलन कर रहे थे, उनके एक लीडर भी थे। तो ये जो किसान का आंदोलन है या जो लीडर है, ये कैसे बने? ये तभी बने जब हमारे संविधान में पॉलिटिकल पावर शेयर की गई। तो आप इनको कह सकते हैं प्रेशर ग्रुप्स का एक बड़ा अच्छा एग्जांपल है। तो उन्होंने क्या किया, धरना प्रदर्शन किया, आंदोलन किया, चक्का जाम किया। तो एक तरीके से बाहर से ये सरकार के ऊपर प्रेशर बनाने का काम कर रहे हैं कि भाई आप अपने डिसीजंस को थोड़ा सा रिव्यू करिए, ठीक है। तो कई बार आपने देखा होगा सरकार ने इनसे यह भी कहा कि हम एक कमेटी बनाते हैं, आइए उस कमेटी का मेंबर बनिए, आके अपने विचार रखिए। तो भाई जो हमारे प्रेशर ग्रुप्स होते हैं ये कंटेस्ट नहीं करते, इलेक्शंस नहीं लड़ते, लेकिन क्या करते हैं कि अपने इन इन एक्टिविटीज से, यानी धरना हो गया, प्रदर्शन हो गया, या फिर किसी गवर्नमेंट कमेटी का हिस्सा बनके पॉलिटिकल पावर को शेयर करते हैं, ठीक है। चलिए, तो भाई यही था हमारा टॉपिक, यही था हमारा चैप्टर power sharing. और इसी के साथ बच्चों खत्म होता है आपका ये प्यारा सा खेल, प्यारा सा कहानी। तो उम्मीद है मजा आया होगा आप सबको, हमने बहुत सारी बातें की। अच्छा, इंपॉर्टेंट चैप्टर्स, इंपॉर्टेंट टॉपिक्स क्या है इसमें से एक खलील वाला जो आपका पैराग्राफ है उसको आप सिर्फ रीड करेंगे, केस स्टडी आ सकता है लेकिन मैंडेटरी नहीं है। आपके इसके अलावा reasons for power sharing, very important question. Modern forms of power sharing जो मैंने अभी लास्ट में आपके साथ डिस्कस किया है, very important question. Checks and balances किसको कहते हैं, बहुत अच्छा क्वेश्चन है। एकोमोडेशन मॉडल Belgium में क्यों फॉलो किया गया था, कैसे क्या क्या था उसमें, वो बहुत अच्छा क्वेश्चन है। तो ये सारी चीजें बच्चे अपने को करनी है जो आपकी इंपॉर्टेंट है फ्रॉम द power sharing. तो मॉडर्न फॉर्म्स में हमने क्या पढ़ा, हॉरिजॉन्टल, यानी जब आप ऑर्गन्स ऑफ द गवर्नमेंट में पावर शेयर करते हो, लेजिस्लेचर, एग्जीक्यूटिव, जुडिशरी।
वर्टिकल यानी जब लेवल्स ऑफ द गवर्नमेंट में करते हो, central level, state level, local level. इसके बाद हम लोग पावर शेयर करते हैं अपने समाज के अलग अलग ग्रुप्स के साथ, जैसे सोशल शेड्यूल कास्ट हो गए, शेड्यूल ट्राइब हो गए, महिलाएं हो गई, रिलीजियस माइनॉरिटीज हो गई, ताकि सबको एक इक्वल अधिकार मिल सके डेमोक्रेसी में। और सबसे लास्ट, कई बार हम लोग ग्रुप्स फॉर्म करते हैं, जैसे इंटरेस्ट ग्रुप्स की हमने बात की, प्रेशर ग्रुप्स की बात की, ताकि अपने डिमांड्स के लिए फाइट कर सकें। और सबसे इंपॉर्टेंट बच्चों, पॉलिटिकल पार्टीज जो कि चुनाव लड़ती हैं, जीतती हैं और सरकार बनाती हैं, जो आपके लिए आगे चल के पॉलिसीज बनाती हैं। ठीक है, चलिए तो power sharing की इस कहानी को यही समाप्त करते हैं। मेरी मुलाकात होगी आपसे अगले एपिसोड के अंदर। तब तक के लिए मस्त रहिए, चुस्त रहिए, दुरुस्त रहिए और जुड़े रहिए अपने प्यारे प्लेटफॉर्म pw और आपके प्यारे चैनल udaan के साथ। बाय बाय बच्चों, take care and love you all.